जीवन में आपके पास बहुत कुछ पढ़ने को है, तो इसका क्या मतलब है कि आप फालतू चीज़ों को पढ़ते रहोगे। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए ना बहुत जल्दी, तो आपको अपना तरीका बदलना पड़ेगा। आपको ये सोचना चाहिए कि आप वैसी चीज़ क्या पढ़ेंगे जिससे कि आपका सिलेक्शन बहुत जल्द होने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको chemistry के बारे में बताने वाला हूँ और chemistry का मैराथन करने वाला हूँ, कंप्लीट पूरा का पूरा chemistry करने वाला हूँ चैप्टर वाइज। और उसके बाद आज के बाद आपको किसी भी प्रकार का, चाहे आप कोई सा भी एग्ज़ाम दे लो, अभी फ़िलहाल में आपका bihar daroga का एग्ज़ाम है और अगर कोई दे रहे हैं bihar daroga का एग्ज़ाम, तो फिर आप इस मैराथन को देखकर ज़रूर जाना। आपको यहाँ से बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं। और अगर आपके एग्ज़ाम में आएगा chemistry का क्वेश्चन तो आपसे सवाल नहीं छूटेगा। bihar daroga दे लो, बिहार पुलिस दे लो, बिहार एसएससी दे लो, या फिर आप रेलवे दो, एसएससी जीडी दो, एलपी दो, आरपीएफ दो, कोई सभी एग्ज़ाम देना और आप इस chemistry को देख कर जाना तो आपको बहुत सारे फ़ायदे होने वाले हैं। हर एक मैराथन के अंदर मैं आपसे एक ही बातें कहता हूँ कि आपको सेलेक्टिव चीज़ें पढ़नी चाहिए, आपको वो फालतू चीज़ें नहीं पढ़नी चाहिए जिससे कि आपको सिलेक्शन बिल्कुल नहीं होने वाला है। आप सेलेक्टिव चीज़ें पढ़ो जिससे कि आपका सिलेक्शन बहुत जल्द होने वाला है। और आपको जैसे कि पता है कि मद्य निषेध के अंदर मेरा भी सिलेक्शन हो रखा है, तो आप मैं भी आपको जो बताने वाला हूँ तो मैंने कैसे पढ़ा, क्या चीज़ पढ़ा, वैसे ही तो बता रहा हूँ ना, ताकि आपका भी सिलेक्शन हो सके। तो चलिए आप भी जल्दी से सिलेक्शन लीजिए और then फिर दोनों गुरु और चेला दोनों मिलेंगे, एक डिपार्टमेंट में मिलेंगे और फिर आपसे मुलाकातें होंगी। आप सिलेक्शन लीजिए और आप हमसे मिलिए। और उससे पहले हम बात करते हैं किसकी, तो मैराथन की, chemistry की मैराथन। और आज कंप्लीट मैराथन देखने वाले हैं chapter wise, one by one करके आप इसको कंप्लीट कर लेना, सारे सब्जेक्ट को आपका सिलेक्शन होना ही होना है, चाहे आप कोई सा भी एग्ज़ाम दो, इसको देख कर ही जाना। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं आज की मैराथन को, और चाहे जितना भी टाइम लगे आप इसको पहले कंप्लीट कर लेना, तभी आप उठना। आज की मैराथन में आज हम लोग सबसे पहला चैप्टर देखने वाले हैं, परमाणु संरचना तथा रासायनिक बंध। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है आपके सामने कि रदरफोर्ड द्वारा किए गए किस प्रयोग ने नाभिक के अस्तित्व को साबित किया हुआ था। तो रदरफोर्ड ने अपने प्रयोग को साबित करने के लिए सोने का पन्नी लिया था, यानी गोल्ड फॉइल हो जाएगा ऑप्शन ए। कणों की तरंग प्रकृति किसने स्थापित की, तो इसको स्थापित किया होता है डी ब्रॉगली ने, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है कार्बन, हीरा और ग्रेफाइट को एक साथ क्या कहा जाता है, तो एक साथ जो है इसको एलोट्रॉप कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी अपरूप कहते हैं उसको हिंदी में। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे छोटी होती है। ये भी ध्यान रखिएगा कि आपको जो बोला है ऑप्शन के अकॉर्डिंग answer करने को बोला है, तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग answer करेंगे तो सबसे छोटी त्रिज्या होता है क्लोरीन का। इसके बाद अगला सवाल है कि कार्बन सिक्सटी एक अणु है जिसमें डैश के रूप में व्यवस्थित साठ कार्बन होते हैं। तो अगर answer की बात करूं तो इसके अंदर जो है बारह पंचभुज होते हैं और बीस षटभुज होते हैं, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल है कि एक methane anu me kitne parmanu होते हैं, तो आप जब methane की फार्मूला लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, सी एच फोर। तो इसमें आप गिनिए टोटल कितने मॉलिक्यूल हैं, तो चार तो हाइड्रोजन के हैं और एक कार्बन के हैं, तो टोटल हो गए पाँच। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। मैग्नीशियम का जो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं निम्नलिखित में से किस कक्षा में उपस्थित होते हैं? तो ये होते हैं एम कक्षक में, तो option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद है कि एन ए टू ओ यानी सोडियम ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड में कौन से आयन उपस्थित होते हैं? तो इसमें इसको जब आप ब्रेक करेंगे या गर्म करेंगे तो ये क्या होगा कि आपका एन ए प्लस में टूट जाएगा और उसके बाद ओ टू माइनस में, ठीक है, तो ये होना चाहिए। तो ऑप्शन देख लेते हैं, तो राइट answer कौन सा, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि नीचे दिए गए चार तत्वों में से कौन सा समूह एक इलेक्ट्रॉन का लाभ प्राप्त कर सकता है तथा अपनी बाह्यतम कोश को पूर्ण कर सकता है? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट कौन सा हो जाएगा, तो फ्लोरीन हो जाएगा, क्लोरीन हो जाएगा और हाइड्रोजन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी। और हीलियम जो होता है वो ऑलरेडी अपना बाहरी कक्षा को पूर्ण ही रखता है, मतलब ये डुएट पूरा करता है और रिएक्ट किसी से नहीं करता है। अगला सवाल है कि कार्बन के अणु एक ग्रेफाइट में निम्नलिखित में से किस बंधन में होते हैं? तो ये जो जुड़े होते हैं सहसंयोजक बंधन होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। कार्बन नैनो ट्यूब निम्न में से किस संरचनात्मक परिवार का सदस्य है? तो ये सदस्य होते हैं फ्लोर फुलेरिन्स का, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो सी राइट हो जाएगा। और कार्बन के कुल जो है हम लोगों ने अभी थोड़ा देर पहले तीन अपरूप पढ़ा था, एलोट्रॉप पढ़ा था, कौन कौन सा, क्या आपको अभी याद है क्या? आप हमें कमेंट करिए तो कौन कौन सा एलोट्रॉप था उसका। अगला सवाल है कि यौगिक का अणुभार चालीस होते हैं, यानी मॉलिक्यूलर मास पूछ रहा है कि किसका चालीस होता है। तो आप यहाँ पे जब निकालेंगे तो सोडियम का होता है कितना, तो तेईस होता है, क्लोरीन का कितना होता है, तो ये पैंतीस, साढ़े पैंतीस होता है, तो तेईस पैंतीस, तो ये तो बहुत ज़्यादा हो गया, चालीस को क्रॉस कर गया। उसके बाद आप कैल्शियम का देखेंगे तो कैल्शियम का अकेले चालीस होता है, तो ऑक्सीजन अभी बाकी ही है। इसके अलावा आप जब यहाँ पे देखेंगे तो कार्बन का केवल एक कार्बन का बारह होता है, डबल कीजिएगा तो चौबीस होता है, और उसके बाद हाइड्रोजन प्लस चार हो गया, अट्ठाईस हो गया, यानी ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा, तो बी राइट हो जाएगा। सोडियम का कितना, तो तेईस होता है, फिर ये सोलह, तेईस सोलह हो गया आपका कितना, तो उनतालीस हो गया, प्लस एक तो हो गया ना, चलिए चालीस हो गया टोटल। अगला सवाल देखते हैं कि कितने अणुभार, कितने अणु एक मोल के बराबर होते हैं। तो अगर answer की बात करूं तो ये होता है कितना, तो six point zero two three into ten to the power twenty three, इसी को एक मोल कहते हैं। उसके बाद है परमाणु के नाभिक में कौन होते हैं, तो परमाणु के नाभिक में मौजूद होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है, प्रोटॉन होते हैं प्लस में न्यूट्रॉन होते हैं, और बाकी जो होते हैं बाहरी कक्षा में चक्कर काटते हैं, तो बाकी होते कौन है, इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो चलिए अगला देखते हैं, X E F E एक्स ई एफ टू अणु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन के एकल युग्म की संख्या कितनी है? तो इसके अंदर संख्या है टोटल कितने, तो तीन। उसके बाद है एक इलेक्ट्रॉन का ऋणात्मक आवेश कितना होता है? तो ये होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, C for coulomb होता है, ठीक है। तो वो जो चार्ज होता है ना, तो चार्ज का इस आवेश होता है, आवेश का ऐसा ही मात्रक होता है कूलम, उसी को इंग्लिश में चार्ज कहते हैं। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? अगर यहाँ पे answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा साइनाइड आयन, जिसको सी एन माइनस कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए। लिथियम नाभिक में कितने प्रोटॉन होते हैं? तो लिथियम में जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यानी प्रोटॉन जो होता है वो उसके परमाणु संख्या के बराबर होता है, यानी एटॉमिक नंबर के बराबर होता है। सो अगर आपको परमाणु संख्या अगर पता है तो आप इसका answer भी कर सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। उसके बाद है ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान क्या है? ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान पूछा है, तो ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान की अगर मैं बात करूँ तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? सोलह। इसका परमाणु संख्या होता है कितना? तो वो होता है आठ। और लगभग लगभग जो परमाणु द्रव्यमान होता है ना, उसके परमाणु संख्या के दो गुने के आसपास होता है। तो वो चीज़ ऐसे भी आप फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद है सोडियम पेरोक्साइड के एक अणु में कितने सोडियम परमाणु होते हैं? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएंगे दो, ठीक है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसे आधुनिक परमाणु सिद्धांत का जनक माना जाता है? तो यह माना जाता है जॉन डाल्टन को, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक ध्रुवीय अणु है? तो चलिए ध्रुवीय अणु की बात करते हैं, तो राइट answer हो जाएगा यहाँ पे वाटर, ऑप्शन नंबर कौन सा? बी, यानी जल। इसके बाद अगला सवाल है, पहला इलेक्ट्रॉन सेल नाभिक के सबसे नज़दीक होता है और वह कभी भी एन इलेक्ट्रॉनों से अधिक नहीं होता है, जहां एन बराबर क्या होता है? तो एन बराबर होता है टू, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं कि यदि एक परमाणु के केंद्रक के आकार की तुलना एक क्रिकेट के गेंद के साथ की जाए तो परमाणु की त्रिज्या लगभग कितने किलोमीटर की होगी? तो परमाणु की त्रिज्या होगी ये लगभग पाँच किलोमीटर के बराबर। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो ए राइट हो जाएगा। कैथोड किरणें डैश की किरण पुंज होती है, तो ये किसकी होती है? तो इलेक्ट्रॉन की होती है कैथोड किरणें। परमाणुकता के संदर्भ में आर्गन क्या होते हैं? तो आर्गन जो होते हैं ये एकल परमाणुक होते हैं, यानी आर्गन जो लिखते हैं ये ऐसे लिखते हैं, ठीक है, एकल परमाणु। अगर वहीं ऑक्सीजन की बात करता तो ये द्विक हो जाता, ओ टू ऐसे लिखते हैं इसको, ठीक है, तो इसी की बात कर रहा है। अगला सवाल देखते हैं कि पोटेशियम परमैंगनेट के एक अणु में कितने ऑक्सीजन मौजूद होते हैं? तो इसके अंदर मौजूद होते हैं टोटल चार, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि कॉम्पटन प्रभाव निम्नलिखित में से किसमें होता है? तो ये प्रभाव देखने को मिलता है एक्स किरण में, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार परमाणु छोटी पूर्ण संख्याओं के अनुपात में मिलकर डैश बनाते हैं। तो अगर answer की बात करूँ तो ये यौगिक बनाते हैं। और यहाँ पे आपसे जो बात किया है पूर्ण संख्याओं के अनुपात में बोला है तो ये मिल के यौगिक बनाते हैं, लेकिन इसी छोटी छोटी जो परमाणु है इनको बिना किसी अनुपात में मिला दिया जाए, जैसे तैसे मिला दिया जाए, तो फिर वो क्या बनाते हैं, मिश्रण बनाते हैं। लेकिन यही अनुपात जब पूर्ण हो जाए, निश्चित हो जाए, तो ये यौगिक बनाते हैं, यानी कंपाउंड बनाते हैं। तांबे की परमाणु संख्या कितनी है? तो क्या मैं इसको बताऊं या आप हमें कमेंट करोगे? उम्मीद करता हूं कि आप ही कमेंट करोगे कि तांबा यानी जिसको कॉपर कहते हैं, तो कॉपर की परमाणु संख्या कितनी होती है। अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन समभारिकों की जोड़ी का एक उदाहरण है? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, कैल्शियम और आर्गन। लिथियम का परमाणु भार क्या होता है? तो लिथियम का जो परमाणु भार होता है ये होता है six point nine two A M U. तो ऑप्शन नंबर कौन सा, डी हो जाएगा। उसके बाद है अलग अलग तत्वों के परमाणु परमाणु जिनकी परमाणु संख्या अलग होती है लेकिन द्रव्यमान संख्या समान होती है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है समभारिक। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है कि डैश ठोस का निर्माण ऋणायनों तथा धनायनों की त्रिआयामी व्यवस्थाओं के द्वारा होता है, जो शक्तिशाली कूलम्ब बल से बंधे होते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको आयनिक बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल है कि एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा क्या कहलाता है? तो धनावेशित यानी जिस पे पॉजिटिव चार्ज होते हैं उसको कहते हैं क्या? तो न्यूक्लियस कहते हैं। बात यहाँ पे हिस्से की हो रही है तो हिस्सा पूछा है तो न्यूक्लियस हो जाएगा। अगर वहीं पे आवेश क्या था तो फिर यहाँ पे प्रोटॉन होता, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिएगा। और आप हमें कमेंट करिए कि न्यूट्रॉन के ऊपर कौन सा आवेश होता है, आप ये हमें तुरंत कमेंट कीजिए। और देखिए chemistry का जो मैराथन करा रहा हूँ ना, तो इसके अंदर बहुत कम सवाल होते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चाहे आप कोई सा भी मैराथन एग्जाम ले लेना या कोई भी वनडे एग्जाम ले लेना, उसके अंदर क्या होते हैं, केवल आपको बहुत कम सवाल होते हैं। और सवाल जो पूछे जाते हैं अच्छा खासा वो बायोलॉजी से पूछे जाते हैं, then फिर फिजिक्स से पूछे जाते हैं। chemistry से बहुत कम गिने चुने होते हैं, वही सवाल रिपीट होते रहते हैं। इसीलिए इस मैराथन को आप पूरे अच्छे से कर जाइए और उसके बाद फिर आप chemistry के बारे में ज़्यादा कुछ मत सोचिए। तो चलिए आगे चलते हैं, और हमें भी मेहनत लगता है इस वीडियो को बनाने में, तो इसके लिए आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। और मैं आपको केवल सेलेक्टिव चीज़ें कराता हूँ, फालतू चीज़ें मैं आपको बिल्कुल भी नहीं कराता हूँ। आप हम पे भरोसा करके देखिए और एक बार हमसे पूरी दिल के साथ जुड़ के देखिए और आपको फ़ायदा होगा और आपको मैं सिलेक्शन तक लेकर जाऊंगा, आपको पहुंचा के रहूँगा। तो चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल क्या कहता है कि निम्न में से कौन सा कण आवेश रहित है?
तो जिसके बारे में मैंने क्वेश्चन किया था अभी आपको कमेंट करने के लिए, उम्मीद करते हैं आपने कमेंट कर दिया होगा। तो चलिए answer की अगर मैं बात करूं तो ये होता है न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन के ऊपर क्या होता है, कोई भी चार्ज नहीं होता है, ना तो पॉजिटिव चार्ज होता है ना तो नेगेटिव चार्ज होते हैं, ये न्यूट्रल होते हैं यानी आवेश रहित होते हैं या उदासीन होते हैं। अगला सवाल है कि प्लूटोनियम न्यूक्लाइड जिसका सिंबल ऐसा होता है आ, के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है? तो इसमें न्यूट्रॉनों की जो संख्या होती है, आप क्या करिए यहाँ पे 242 में इसके जो एटॉमिक नंबर इसको माइनस कर दीजिए तो 148 आएगा, ये इसका न्यूट्रॉनों की संख्या हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि उपर्युक्त में से, माफ़ करिएगा ये तो हमारा राइट answer हो गया। अगला देखते हैं कि भारी पानी का अनुभार कितना होता है। तो भारी पानी का अनुभार की अगर मैं बात करूं तो भारी पानी का जो फार्मूला होता है उसको कहता है डी टू ओ, यानी ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। अब डी टू ओ की अगर मैं बात करूं तो इसका मॉलिक्यूलर मास पूछा है, तो देखिए इसको दिखाते हैं कैसे लिखेंगे। डी टू ओ हो गया। अब आपको पता है कि डी टू ओ जो है यानी ये जो डी है यानी ड्यूटेरियम है, ये क्या है तो आपका हाइड्रोजन का ही पार्ट है, जिसके अंदर क्या होता है इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, दो होता है, तो दो गुना दो प्लस कितना ऑक्सीजन का सोलह होता है, तो टोटल कितना हो गया बीस हो गया। तो बीस हो जाएगा हमारा राइट answer कौन सा, तो option number A, option number B हो जाएगा राइट answer. अगला सवाल देखते हैं क्या कह रहा है कि तरल पदार्थ की तुलना में ठोस पदार्थों में परमाणुओं का व्यवस्थापन किस तरह होता है। तो ये होता है बहुत बारीकी से बंधे होते हैं, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि हीरा तथा ग्रेफाइट में समान होते हैं, तो क्या समान होते हैं हीरा और ग्रेफाइट के अंदर, तो इसके अंदर समान होते हैं परमाणु भार, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। किस तत्व की परमाणु संख्या इकतीस है, तो किसका है भाई, आप देखो तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा किसका हो सकता है। एल्युमिनियम का बिल्कुल भी नहीं, बोरान का ये तो बिल्कुल भी नहीं, ये तो बिल्कुल पास में है, तो है कितना, तो आपको पता है ये पाँच है आपका। इसके बाद इंडियम का ये भी नहीं, ये फिफ्टी के आसपास है। गैलियम का हो जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला चैप्टर हम लोग देखने वाले हैं सॉल्यूशन यानी विलयन देखने वाले हैं। बहुत छोटा चैप्टर है और सवाल यहाँ से पूछे गए हैं तो इसको भी देख लेंगे। मैंने आपको शुरू में ही बताया कि chemistry से जो है बहुत कम सवाल आते हैं, लेकिन जितने सवाल रहते हैं वही रिपीट होते रहते हैं, तो उन सवालों को तो देख ले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है आपके सामने कि मक्खन डैश का उदाहरण है, तो मक्खन जो होते हैं ये पायस का उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। इसके बाद है इन जलीय विलयन में कौन सा टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करेगा, तो इनमें जो टिंडल प्रभाव दिखाएगा वो दूध दिखाएगा, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे सी राइट answer हो जाएगा। इसके बाद है डैश जल में निलंबित कणों की तुलना की गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में निलंबन से बाहर करने की प्रक्रिया है, यानी ये जो आपका अवसादन होता है, ये जल में निलंबित कणों की गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में निलंबन से बाहर करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो अवसादन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि वर्षा एक तरल डैश है, तो वर्षा एक तरल अवक्षेपण है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा संबंधित विलयन तथा विलेय के बारे में सही नहीं है? तो चलिए इसको देखते हैं। तो यहाँ पे विलेय के कण तल में बैठ जाते हैं जबकि विलयन को अबाधित रखा जाता है, तो ये वाला कथन सही नहीं है। देखिए अगर आपको ये लग रहा हो कि नया है ये सारे के सारे स्टेटमेंट, तो आप क्या करिए, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस इसको रिवीजन करते रहिए, क्योंकि सवाल यहाँ से रिपीट होते रहते हैं। इसके बाद है डैश दो या दो से अधिक घटकों के सजातीय मिश्रण है, तो ये इसको कहते हैं विलयन, यानी विलयन जो होते हैं वो दो या दो से अधिक घटक के सजातीय मिलन, यानी एक ही तरह के मिक्सचर है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर भी राइट हो जाएगा। chemistry का चैप्टर आपने सही से पढ़ा भी नहीं है तो इस कारण भी थोड़ा परेशानी होता है। तो यहाँ पे आपसे कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। समुद्र का जल अलवणीकरण होते हैं, प्रतिलोम परासरण ये पेयजल होता है, यानी वो जो पीते हो घर पे कौन सा आ, क्या बोलते हो उसको, मशीन जो लगाते हो आरओ, ठीक है, तो वो क्या होता है, तो आपका रिवर्स ऑस्मोसिस होता है, यानी प्रतिलोम परासरण होता है। उसके बाद प्रोटीन जो होता है वो विकृतीकरण होता है। पाश्चुरीकरण ये चाय नहीं होता है, यहाँ पे पाश्चुरीकरण जो होता है दूध जो पैकिंग होता है ना वो होता है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। इसके बाद कह रहे हैं कि यदि 100 ग्राम चीनी को आधा लीटर पानी में मिलाकर एक असंतृप्त चीनी का घोल तैयार किया जाए तो निम्न में से कौन सी भौतिक राशि नहीं बदलेगी? तो ये जो है इसका आयतन नहीं बदलेगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है ठोस अशुद्धियों के शुद्धिकरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया उपयोगी नहीं होती है? तो answer हो जाएगा आसवन, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। दूध में अशुद्धियों को अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग किया जा सकता है? तो इसके लिए किया जाता है स्तंभ क्रोमैटोग्राफी, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन, निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग पानी में कुल घुलित ठोस पदार्थों को कम करने के लिए किया जा सकता है? तो चलिए देखते हैं answer को। तो ये आयन एक्सचेंज भी किया जा सकता है और इसके अलावा एक आसवन किया जाता है, तो एक और दो, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अब हम लोग देखने वाले हैं आवर्त सारणी यानी periodic table को देखने वाले हैं। आपको पता है कि एग्जाम के अंदर बहुत बड़ा जो है सवाल आता है यहाँ से, यानी बहुत अच्छा खासा सवाल आता है periodic table से। तो जितने भी सवाल आ चुके हैं उन सभी को आज हम लोग देखने वाले हैं और फिर आपका जो डर है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा periodic table का। और रेलवे वाले एग्जाम का तो एक खास चैप्टर बन जाता है कि periodic table से पूछना ही पूछना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मेंडलीफ की आवर्त सारणी में क्षैतिज पंक्तियों को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है आवर्त। इसके बाद है आवर्त सारणी किसने तैयार की थी? तो आवर्त सारणी को तैयार करने का काम किया था मेंडलीफ ने। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट answer हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक एक्टिनाइड है?
तो एक्टिनाइड सीरीज की है आपसे ये पूछ रहा है, तो एक्टिनाइड सीरीज की है तो ये है आपका क्यूरियम। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो सी राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक लैंथेनाइड सीरीज का है? तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer हो जाएगा सीरियम, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद है अपनी आवर्त सारणी में मेंडलीफ डैश को एक सही स्थान प्रदान नहीं कर सका था, तो इसकी भी कुछ त्रुटियां रह गई थी इसके आवर्त सारणी का, जिसमें कि हाइड्रोजन को एक सही स्थान नहीं दे पाया था। निम्नलिखित में से किसने अष्टक का सिद्धांत दिया हुआ था? तो अष्टक का सिद्धांत जो दिया हुआ था ये न्यूलैंड्स ने दिया हुआ था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अब आपको कमेंट करना है कि जो डोबेराइनर है इसने कौन सा सिद्धांत दिया था, ऑप्शन नंबर ये आपको आ, कमेंट करना है तुरंत अभी। अगला है कि ग्राफीन है, तो ग्राफीन ये क्या है, सवाल भी यहाँ से आ चुके हैं, सो आपको भी ये कमेंट करना है कि ग्राफीन क्या है। अगर answer की बात करूँ तो ग्राफीन जो होते हैं ये आपका क्या होते हैं, तो कार्बन का ही अपरूप होता है, ठीक है। ग्रेफाइट भी आपने नाम सुना होगा, सो ग्राफीन ग्रेफाइट बिल्कुल मैचिंग मैचिंग आता है, सो आपको यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगले सवाल देखते हैं आप क्या कह रहा है कि आवर्त सारणी में ऐसे कितने तत्व हैं जिनके प्रत्येक तत्व के नाम के लिए एक ही अक्षर है जो प्र, जो प्रतीकात्मक रूप से उसका प्रतिनिधित्व करता है। जैसे बोरान लिखते हैं तो उसके लिए केवल एक अक्षर बी लिखते हैं, कार्बन लिखते हैं तो केवल अक्षर सी लिखते हैं। तो इस तरह से अगर संख्या गिने तो ये कितने हैं टोटल, तो इसकी संख्या जो है टोटल चौदह है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी राइट answer हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। निम्न में से किस तत्व में सबसे कम विद्युत ऋणात्मकता होती है? तो ये होती है किसके अंदर, तो फ्रांसियम के अंदर। इसके बाद है अक्रिय गैसें आवर्त सारणी के निम्न में से किस समूह में आती है? जो अक्रिय गैसें हैं, जो नोबेल गैसें हैं, इनको रखा जाता है अठारहवें ग्रुप में, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, बी राइट हो जाएगा। इसके बाद है दिए गए तत्वों में से कौन सा आवर्त सारणी में पहले स्थान पर आता है? तो सबसे पहले स्थान पर जो आता है एक आता है हाइड्रोजन, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। किस वैज्ञानिक ने परमाणु भार के बढ़ते क्रम में तत्वों को आवर्त सारणी में व्यवस्थित किया? तो ये किया हुआ मेंडलीफ ने, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे डी राइट answer हो जाएगा। इसके बाद है हैलोजन के सबसे बाहरी कोश में डैश इलेक्ट्रॉन होते हैं। जो हैलोजन ग्रुप होते हैं उनमें जो एलिमेंट होते हैं उसके बाहरी कक्षा में कितने एलिमेंट होते हैं, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसकी बात ये पूछ रहा है। तो होते हैं टोटल कितने, तो सात होते हैं, जिसमें आपके कौन आते हैं, तो क्लोरीन आते हैं, फ्लोरीन आते हैं, आयोडीन आते हैं, नाम सुना होगा आपने, हैलोजन ग्रुप है। अगला है कि आवर्त सारणी में ज्ञात तत्वों में से केवल डैश सामान्य वायुमंडलीय परिस्थिति परिस्थितियों में गैसें हैं, यानी गैसों की संख्या पूछा है, तो ये है टोटल ग्यारह। अगला सवाल है कि समूह तीन से बारह तक के तत्वों को डैश तत्व या संक्रमण तत्व कहा जाता है, तो कौन सा कहते हैं इसको, डी ब्लॉक कहते हैं। तो डी ब्लॉक तत्व कहते हैं या इसी को ट्रांजिशन एलिमेंट कहते हैं, यानी संक्रमण तत्व कहते हैं।
अगला सवाल देखते हैं कि आवर्त सारणी में अत्यधिक विद्युत हैलोजन और अत्यधिक विद्युत धनात्मक क्षार धातुओं को डैश द्वारा अलग किया जाता है, तो इसको किया जाता है उत्कृष्ट gas के द्वारा अलग, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसे क्षारीय मृदा धातु के रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है मैग्नीशियम को। न्यूलैंड्स के अष्टक नियम के अनुसार निम्नलिखित में से किसमें सोडियम के समान गुण होते हैं? तो सोडियम के समान गुण न्यू न्यूलैंड्स के अगर अष्टक सिद्धांत को देखेंगे तो प्लस आठ कर दीजिए या प्लस या फिर माइनस आठ कर दीजिए। तो सोडियम ग्यारह होते हैं, प्लस आठ तो उन्नीस होना चाहिए, उन्नीस पे पोटेशियम है तो ऑप्शन नंबर कौन सा होना चाहिए यहाँ पे उन्नीस पे पोटेशियम, बट यहाँ पे जो answer दे रखा है माइनस आठ करके दिया है, तो यहाँ पे आपका कौन सा हो जाएगा, लिथियम हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला answer देखते, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसने प्लेटिनियम पर उत्प्रेरक के रूप में पहला अवलोकन किया और तत्वों की समान परीक्षणों की खोज की जिसमें जिससे कि तत्वों की आवधिक तालिका का विकास हुआ। तो ये काम किसने किया हुआ था? तो ये काम जो किया हुआ था डोबेराइनर ने, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि आवर्त सारणी में निम्नलिखित में से किस आवर्त में पांच गैर धातुओं को रखा जाता है? तो ये रखा जाता है आवर्त दो के अंदर, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी राइट हो जाएगा। उसके बाद है आवर्त सारणी में लंबे आकार के फ्लोरीन किस ग्रुप और पीरियड में स्थित हैं? तो फ्लोरीन की अगर बात करूं तो ये सबसे ज़्यादा निगेटिव होते हैं, तो ये जो होते हैं सत्रहवें ग्रुप और पीरियड कौन सा, तो दूसरा पीरियड होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला चैप्टर हम लोग देखने वाले हैं पदार्थ, तत्व एवं यौगिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। पहला सवाल है आपके सामने कि ग्रेफाइट, डायमंड और बकमिंस्टर फुलेरिन किस तत्व के अपरूप हैं? तो सिंपल सा हो गया क्वेश्चन, तो ये कार्बन के हैं, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। इसके बाद है कि निम्नलिखित में से पदार्थ की पांचवी अवस्था कौन सी है? तो कोई बड़ी बात नहीं है आपके लिए, तो ये कौन सी होती है, तो वो आइंस्टाइन कंडेंसेट। अच्छा, क्या आप हमें ये कमेंट कर सकते हैं कि चौथी अवस्था कौन सी होती है? आप हमें ये कमेंट कीजिए, हर किसी का कमेंट आना चाहिए कमेंट बॉक्स के अंदर कि पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी होती है। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसकी संपीड्यता सबसे उच्च होती है? तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer हो जाएगा gas, यानी gas जो है काफ़ी ज़्यादा संपीड्य होती है, यानी कॉम्प्रेसिबल होते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। इसी गुण के कारण क्या होते हैं कि gas के जो gas को जो है एलपीजी के रूप में सिलेंडरों में क्या कर सकते हैं, भर देते हैं। इसके बाद है जिस पदार्थ को भौतिक या रासायनिक साधनों द्वारा सरल पदार्थों में नहीं तोड़ा जा सकता उसे क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं तत्व, यानी उसको कहते हैं एलिमेंट। एलिमेंट को और ज़्यादा नहीं तोड़ा जा सकता, ठीक है, यानी सरल साधनों द्वारा नहीं तोड़ा जा सकता है। अगला है कि अपने कणों की गति के कारण एक पदार्थ को दूसरे पदार्थ के साथ फैलाना और मिलाना डैश कहलाता है। तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं विसरण। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा, यानी डिफ्यूजन। उसके बाद है कि इस खनिज को पीला केक भी कहते हैं। तो पीला केक जो कहा जाता है ये यूरेनियम को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि सोडियम कार्बोनेट का उपयोग आ, किया जाता है, तो कहाँ किया जाता है, किस रूप में किया जाता है, ये पूछ रहा है। तो जल की स्थायी कठोरता को हटाने के लिए सोडियम कार्बोनेट का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम ये क्या है? तो ये सभी के सभी जो है ना समस्थानिक होते हैं। इसके अंदर क्या होते हैं, प्रोटॉन की जो संख्या होती है वो तो समान होती है, इसी कारण इसका परमाणु संख्या तीनों का अगर देखेंगे तो परमाणु संख्या एक होता है, यानी हाइड्रोजन का ये क्या होते हैं, एलोट्रॉप होते हैं, समस्थानिक होते हैं। लेकिन इसकी क्या होती है, द्रव्यमान संख्या अलग अलग होती है। इसका एक होता है, इसका दो होता है और इसका तीन होता है। चलिए, इसीलिए वहाँ पे जो मैंने डी टू ओ आपने देखा था, डी टू ओ, तो डी टू इसका मैंने परमाणु संख्या, ये द्रव्यमान संख्या दो यूज किया था, तो दो दूना चार और प्लस ऑक्सीजन का सोलह, तो बीस इसीलिए मैंने लिखा था। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि साठ मिलीग्राम प्रति लीटर से कम सांद्रता वाले डैश युक्त पानी को आमतौर पर सौम्य माना जाता है। तो अगर आंसर की बात करूँ तो ये हो जाता है कैल्शियम कार्बोनेट। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मोती का प्राथमिक संघटक है? तो आंसर की बात करूँ तो राइट आंसर हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट, यानी मोती मतलब कैल्शियम कार्बोनेट। उसके बाद है ठोस के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे आप देखेंगे किसी ठोस को गर्म किए जाने पर उसके कणों की तापीय ऊर्जा कम हो जाती है, जिससे यह द्रव में परिवर्तित हो जाती है। तो ये वाला कथन क्या है, तो यहाँ पे ये वाला कथन गलत दे रखा है। अगला सवाल है कि हवा में गर्म किए जाने पर सिंदूर डैश के ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं। आपसे ये कह रहा है कि सिंदूर को हम ऑक्सीजन के साथ में रिएक्ट कराते हैं तो क्या मिलेगा? तो वहाँ पे जो है मरकरी, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा। अच्छा, सिंदूर जो होता है ना आपका दो तरह का होता है, तो जिसका कि अलग अलग रासायनिक नाम होता है। एक का तो शायद मैं भूल रहा हूँ, शायद इसको एच जी एस कहते हैं और एक और कुछ होते हैं, बाकी कंफर्म नहीं हूँ, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। उसके बाद है पानी के, पानी को कठोर बनाने वाले दो प्रमुख खनिज कौन से हैं? तो ये है आपका मैग्नीशियम है और कैल्शियम है। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है जब पानी में नमक डाला जाता है तो इसके क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब पानी में नमक डाला जाता है तो क्वथनांक इसका क्या होता है, बढ़ जाता है, यानी और ज़्यादा तापमान देना पड़ेगा तब ये क्या होगा, खौलेगा। इसके बाद है प्लाज्मा पदार्थ की चौथी अवस्था मानी जाती है, निम्नलिखित विवरण में से कौन सा इससे संबंधित नहीं है? तो ये जो पहला कथन है ना कि आइंस्टाइन संघनक के रूप में जाना जाता है, ये वाला कथन सही नहीं है, बाकी सभी सही है।
हाइड्रोजन के विभिन्न समस्थानिक के चिन्ह तथा नाम दिए गए हैं, तो गलत जोड़ी को पहचानना है। तो देखिए ट्राइटियम है तो इसके अंदर द्रव्यमान संख्या तीन, प्रोटॉन की संख्या सभी में एक ही होगा तो सभी में एक ही है। और इसके बाद ये ड्यूटेरियम है तो द्रव्यमान संख्या दो जो कि दिख रहा है। इसके बाद ये प्रोटियम है तो इसमें कितना दिख रहा है, तो इसमें आपको एक दिख रहा है, बिल्कुल सही है। लेकिन इसका जो सिंबल होता है डी से नहीं दिखाते हैं, इसको एच से ही दिखाते हैं हाइड्रोजन को। वेल्डिंग करने के लिए किस मिश्रण का उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए जो उपयोग किया जाता है आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम को। ऑप्शन नंबर कौन सा, ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि सोडियम क्लोराइड में उपस्थित कौन सी अशुद्धता नमी सोखती है, तो ये सोखती है आपका मैग्नीशियम क्लोराइड। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी राइट हो जाएगा। रासायनिक तत्वों के दूसरे तत्वों से योग करने की क्षमता का पता लगाया जाता है, तो किसके द्वारा लगाया जाता है, तो ये लगाया जाता है संयोजकता से, यानी वैलेंसी जिसको कहते हो आप। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। फेरम किसका रासायनिक नाम है, तो फेरम की अगर मैं बात करूं तो ये लोहा का होता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे आ, सी राइट हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है। क्या हमें बताना पड़ेगा क्या? आप कमेंट कर सकते हो, आप कमेंट करो, मैं ये आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि नाइट्रोजन का परमाणु संख्या कितना होता है, परमाणु क्रमांक कितना होता है। आप यहाँ पे जितने भी है ना सबका बता दो, छः किसका है, सात किसका है, आठ किसका है और पाँच किसका है, ये चारों बता दो। मैं वेट करूँगा, हर किसी को कमेंट करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी अक्रिस्टलीय ठोसों की विशेषता है, तो ये है तापमान की रेंज पर धीरे धीरे मृदुकरण। Option number D right answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि किसी भी स्रोत से प्राप्त शुद्ध जल में ऑक्सीजन का द्रव्यमान डैश होता है, कितना होता है, तो ये होता है 88.89। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा बेरिलियम का एक गुण है, तो बेरिलियम की अगर गुण की बात करूं तो सहसंयोजक यौगिक बनाता है, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि आतिशबाजी में, यानी जो पटाखा छोड़ते हो आप, तो आतिशबाजी में हरे प्रकाश के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है, तो हरा जो रंग दिखता है ना जब पटाखा फूटता है आकाश में, तो उसमें ग्रीन ग्रीन कलर दिखाई देता है, लाल भी दिखाई देता है। तो बात हो रहा है कि हरा कलर किसके कारण दिखाई देता है, तो ये बेरियम के कारण दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक हैलोजन तत्व नहीं है। अच्छा, ये वाला जो सवाल है ना, ये आपका दरोगा के अंदर दिखा है, लास्टली हमने दरोगा के अंदर इसको देखा है। अगला है, और यहाँ पे C H S L tier one tier two में भी पूछा जा चुका है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक हैलोजन का तत्व नहीं है, तो हैलोजन तत्व नहीं है अगर बात करूँ तो ये सेलेनियम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा दुर्बल विद्युत अपघट्य है, तो ये है आपका एथेनोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे आप जितना भी सवाल देख रहे हैं ना, सारे किसी ना किसी एग्जाम में है, और यही सवाल क्या होता है ना कि जैसे ही सीजीएल में पूछा है तो इसी को कभी एमटीएस में पूछ लेगा, कभी रेलवे पूछ लेगा, कभी जो है बीपीएससी पूछ लेता है, कभी बिहार पुलिस पूछ लेता है, कभी दरोगा पूछ लेता है, मतलब इस तरह से रिपीट होते रहते हैं। तो इसीलिए आपको ये सारे के सारे सवाल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आप जो है फालतू की चीज़ें मत पढ़ो, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर दुनिया भर की चीज़ें पड़ी हुई है जो कि आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, लेकिन उसको पढ़ने से आपका कोई मतलब नहीं रह जाएगा, आपको कोई फ़ायदा नहीं रह जाएगा। आप हमारे चैनल से जुड़ो और सेलेक्टिव चीज़ों को पढ़ो, जो मैं आपको कह रहा हूँ केवल उतना पढ़ो। और आप वर्दी में आओ और मैं बहुत ही जल्द आपके साथ वर्दी में दिखने वाला हूँ, आपके साथ दिखूँगा। तो फिर दोनों गुरु चेला जो हैं मस्ती करेंगे जीवन में। तो चलिए अगला सवाल कह रहा है कि आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक परमाणुक है? तो यहाँ पे अगर मैं answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा सोना। सोना का सिंबल क्या होता है, क्या आप हमें बता सकते हो क्या? तो आप हमें कमेंट करो कि सोना का जो प्रतीक होता है ना वो क्या होता है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस तत्व का घनत्व सर्वाधिक होता है या यौगिक का घनत्व सर्वाधिक होता है? तो ये होता है ऑस्मियम का। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि कॉपर सल्फेट का रंग क्या होता है। तो कॉपर सल्फेट सल्फेट का जो रंग होता है वो नीला होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल है कि स्कैंडियम में कितने प्रकार के समस्थानिक होते हैं? तो स्कैंडियम के अंदर टोटल तेरह प्रकार के समस्थानिक होते हैं, ये तो बहुत ज़्यादा होते हैं। चलिए तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि जिरकोनियम का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है? तो ये होता है इक्यानवे दशमलव वन टू, यानी वन टू नहीं टू टू। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक धनायन है? तो धनायन की अगर मैं बात करूँ तो ये कौन है? तो ये है आपका अमोनियम। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे हो जाएगा ए। अमोनियम को लिखते कैसे हैं? तो एन एच फोर होता है, एन एच फोर प्लस। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं कि तत्व आइंस्टाइन नियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है। तो आइंस्टाइन के नाम पे एक तत्व की खोज की जाती है जिसका नाम पड़ा जाता है आइंस्टाइन नियम, जिसका परमाणु संख्या होता है निन्यानवे। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। थर्मामीटर के पारा के विकल्प के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे जो उपयोग किया जाता है ये होता है आपका गैलेस्टीन। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी राइट answer हो जाएगा। अगला है कि सबसे दुर्लभ तत्व कौन सा है? तो सबसे दुर्लभ तत्व है वो है आपका एस्टेटाइन। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे ए राइट answer हो जाएगा। देखते हैं आगे। आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक उपधातु है? तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? तो सिलिकॉन हो जाएगा। और सबसे दुर्लभ तत्व की अगर मैं बात करूँ तो मैंने रेडॉन के बारे में भी पढ़ा है, तो यहाँ पे answer आपको जो कराया है एस्टेटाइन कराया है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो रहा है। तो चलिए अगला देखते हैं हम लोग।
अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा सिलिकॉन डाइऑक्साइड का एक गुण है? तो इसका गुण होता है कि इसका गलनांक जो होता है वो उच्च होता है, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि सल्फ्यूरिक अम्ल का आणविक द्रव्यमान होता है तो कितना होता है, ये हमसे पूछ रहा है। तो इसका जो आणविक द्रव्यमान होता है वो होता है टोटल आपका 98.7, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा, यानी जीरो सेवन। इसके बाद है तत्व सीसा का रासायनिक चिन्ह क्या होता है? सीसा मतलब लेड, तो लेड का जो होता है वो होता है आपका पीबी। तो चलिए ऑप्शन को देखते हैं, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है पोटेशियम का एक रासायनिक तत्व होता है जिसका प्रतीक, तो पोटेशियम एक रासायनिक तत्व होता है जिसका आपको सिंबल पूछा है, तो इसका क्या होता है, तो पोटेशियम का डी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। तो इसको के से डिनोट करते हैं, के फॉर कैलियम होता है। उसके बाद एन ए फॉर सोडियम होता है जिसको नेट्रियम कहते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा वाक्य यौगिक के बारे में सही नहीं है। तो चलिए देखते हैं कौन सा वाक्य सही नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे यौगिकों में एक परिवर्तनशील रचना होती है, तो ये आपका गलत होता है, इनमें परिवर्तनशील रचना नहीं होती है, फिक्स रचना होती है। इसके बाद है निम्नलिखित में से किस तत्व के लवण सबसे अधिक घुलनशील होते हैं, तो ये होते हैं किसके, तो सोडियम के, तो option number B right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ होता है? तो answer की बात करूं तो आपको पता होगा इसको कहते हैं डायमंड यानी हीरा। इसके बाद है निम्न में से किस तत्व को मिट्टी के तेल में सुरक्षित रखा जाता है, तो ये रखा जाता है सोडियम को, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। सोडियम के साथ साथ पोटेशियम भी देखने को मिलता है, तो उसको भी ध्यान में रखिएगा। तो ये क्या होते हैं कि हाईली रिएक्टिव होते हैं और ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही ये आग पकड़ लेता है, तो इस कारण क्या होते हैं इसको जो है किरोसिन यानी मिट्टी के तेल में इसको डुबो के रखते हैं, because वहाँ पे जो है इसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। तो अगला है कि निम्न धातुओं में से कौन स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है, तो स्वतंत्र अवस्था में जो पाई जाती हैं ये है आपका सोना, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट answer हो जाएगा। इसके बाद है कि निम्न में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान होती हैं, तो कैल्शियम विद्यमान होती हैं किसके अंदर, तो ये होती हैं कैल्शियम ये जिप्सम के अंदर। किसके अंदर, जिप्सम के अंदर। जिप्सम का जब आप फार्मूला लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, सी ए एस ओ फोर, उसके बाद टू एस टू ओ, ऐसा ही तो लिखते हैं ना। तो यहाँ पे सी ए क्या है, तो कैल्शियम को दिखाता है। देखने वाले हैं धातु, अधातु एवं मिश्र धातु यानी metal, non metal and alloy. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। पहला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिंक का एक अयस्क है, तो ये हो जाएगा आपका स्पैलेराइट, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। मोनाजाइट रेत से निकाला थोरियम डैश चट्टानों के विघटन से निर्मित होता है, तो ये जो निर्मित होता है ये होता है आपका प्री कैम्ब्रियन से, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है उच्च शुद्धता का जर्मेनियम द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो डैश की जगह क्या फील होगा? तो इसकी जगह जो आने वाला है ये है आपका क्षेत्र परिशोधन, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद है बोरॉन, सिलिकॉन और जर्मेनियम जैसे तत्वों को डैश के रूप में वर्गीकृत किया गया है। तो इन सभी को जो है उपधातु के श्रेणी में रखा जाता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक अधातु है जो सामान्य ताप पर द्रव्यमान अवस्था में पाई जाती है? तो अगर आंसर की बात करूं तो ये हो जाएगा आपका कौन सा, ब्रोमीन, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि मिश्र धातु रोज सोने में सोने के अलावा और कौन सी उपधातु शामिल होती है? तो अगर आंसर की बात करूं तो राइट आंसर हो जाएगा तांबा। यहाँ पे सवाल में क्या बोला है पता है आपको? यहाँ पे हिंदी में लिख दिया है, यानी गूगल हिंदी किया है, तो थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो गए होंगे। आपने नाम सुना होगा रोल गोल्ड का, नाम सुना है ना, तो उसी की बात कर रहा है। जो रोल गोल्ड होते हैं ना, तो उसके अंदर क्या आ रहा है कि सोना के अलावा क्या पाया जाता है, तो तांबा पाया जाता है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। कह रहा है कि डैश युक्त मिश्र धातु को संलय कहा जाता है, तो किसको कहा जाता है संलय? तो ये कहा जाता है आपका पारा, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी धातु अभिक्रिया श्रृंखला के शीर्ष से संबंधित नहीं है? तो ये हो जाएगा लेड, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी अधातु कमरे के ताप पर तरल अवस्था में पाए जाते हैं? तो राइट आंसर की बात करूं तो ब्रोमीन हो जाएगा, जो कि बिहार ऐसा है, यानी bihar daroga के अंदर उन्नीस में पूछा गया है। अगला सवाल है कि कॉपर के किस किस मिश्र धातु में जिंक नहीं होता है? तो अगर आंसर की बात करूं तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा बेल धातु के अंदर जिंक नहीं होता है, जबकि पीतल, गन metal, जर्मन सिल्वर, इन सभी में क्या होता है, जिंक होता है। ये भी आपका जो है bihar daroga का जो मेंस पेपर होता है, दूसरा पेपर, उसके अंदर पूछा गया है। इसके बाद है फास्फोरस का कौन सा अयस्क नहीं है? तो फास्फोरस का अयस्क की अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा आपका ग्रेनाइट, जो कि फास्फोरस का अयस्क नहीं है, जबकि फास्फोराइट, क्लोरोपाइट, क्लोरोपाटाइट, उसके बाद है फ्यूल फ्यूलियो रापाइट। बड़ा ही मुश्किल हुआ पढ़ने में, तो आप इसको पढ़ लेना, थोड़ा सा अटपटा सा है इसलिए। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि 24 कैरेट सोने को कठोर बनाने के लिए या तो डैश या तो तांबे के साथ मिश्रित किया जाता है, तो आभूषण बनाने के लिए उपयोग किया जा सकता है। तो किसका उपयोग किया जा सकता है ये हमसे पूछा है, तो चांदी का उपयोग किया जा सकता है। और वैसे आपको पता है कि सोना जो है ना वो बिल्कुल नर्म होते हैं। अगर 24 कैरेट अगर कह रहा है कोई कि सोना जो है 24 कैरेट का है, तो वो 24 कैरेट का नहीं होता है, उसके अंदर जो है कुछ ना कुछ अशुद्धि मिलाया ही जाता है, तो उसके अंदर तांबा मिलाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि सोना और तांबा डैश और पराबैंगनी प्रकाश को अवशोषित करते हैं और पीले प्रकाश को छोड़ते हैं। तो यहाँ पे डैश की जगह कौन आएगा, तो ये आ जाएगा आपका कौन, तो नीला।
उसके बाद अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता धातुओं द्वारा नहीं दिखाई जाती है? तो धातु की विशेषता नहीं है, ये नीरस दिखती है, तो ये आपका इसकी विशेषता नहीं है। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील है, यानी बहुत जल्दी रिएक्ट करता है। तो निम्नलिखित में से बोला है, जो ऑप्शन दे रखा है उस ऑप्शन के अकॉर्डिंग answer बताना है। तो ये हो जाएगा कैल्शियम। लोहा किस तापमान पर पिघल जाता है? तो लोहा की अगर मैं बात करूं तो ये है आपका 1538 डिग्री सेल्सियस, जब आप इसको तापमान देंगे तो ये पिघल जाएगा। तो आप समझ सकते हैं लोहा का तापमान कितना ज़्यादा है। अगला सवाल है कि लोहा लगभग डैश डिग्री सेल्सियस पर उबल जाता है। तो अगर answer की बात करूं तो ये कितने पर उबल जाता है? तो ये 2861 के ऊपर उबल जाता है, यानी क्वथनांक हो गया इसका। उसके बाद है वाटर हीटर में प्रयुक्त होने वाली कुंडली को बनाने के लिए किस तत्व का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो कॉयल बनाने के लिए यूज करते हैं वाटर हीटर के लिए, तो वो होता है कौन सा? तो नाइक्रोम का बना होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। उसके बाद है पीतल किसका मिश्रण होता है? तो पीतल के अंदर यानी पी बराबर ताजा, तो तांबा प्लस जस्ता होते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ कौन सा? तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, यहाँ पे कह रहा है कि धातुओं के अभिक्रियाशीलता के घटते क्रम में व्यवस्थित करें। तो घटते क्रम में इसको सजाना है, यानी सबसे पहले काफ़ी ज़्यादा रिएक्ट, फिर उसके बाद कम, उसके बाद कम, उसके बाद कम, इस तरह से इसको लगाना है। तो चलिए इसको लगाते हैं। तो अगर answer की बात करूँ तो सबसे पहले सोडियम, फिर लोहा, फिर चांदी, फिर सोना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हमारा राइट answer हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन एक धातु है? तो अगर धातु की बात करूं तो यहाँ पे जो आपको धातु दिख रहा है कौन है? तो लोहा हो जाएगा हमारा राइट answer. ऑप्शन नंबर कौन सा? तो सी राइट हो जाएगा। किस धातु को पहले वोल्फ्राम कहा जाता था? तो वोल्फ्राम कहा जाता है यानी टंगस्टन का। टंगस्टन का लैटिन नाम होता है वोल्फ्राम, जिसको डब्लू से डिनोट करते हैं, यानी टंगस्टन को डब्लू से डिनोट करते हैं। स्टेनलेस स्टील के निर्माण में किसका उपयोग नहीं किया जाता है? तो स्टेनलेस स्टील के निर्माण में जो उपयोग नहीं किया जाता है वो होता है आपका कौन? तो सल्फर का उपयोग नहीं किया जाता है, जबकि लोहा, निकेल, क्रोमियम इन तीनों का उपयोग कार्बन का भी किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा राइट answer जो है बी हो जाएगा। टेलोनाइट, कोबाल्ट और डैश एक संयोजन है, तो किसका संयोजन है? तो ये सारे के सारे जो संयोजन होते हैं क्रोमियम का, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। शुद्ध रूप से निम्नलिखित में से किस धातु का गलनांक सबसे अधिक होता है? तो गलनांक सबसे अधिक होता है ये टंगस्टन का, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल है कि किस धातु को मूर्खों का सोना कहा जाता है? तो चलिए देखते हैं ऑप्शन। तो पायराइट को मूर्खों का सोना कहते हैं। उसके बाद है निम्न में से कौन एक यौगिक नहीं है? तो चलिए देखते हैं। तो ये जो आयरन है ना, ये यौगिक नहीं है। आयरन क्या है? तो ये एलिमेंट है, यानी ये तत्व है। जबकि पा, पानी हो गया, कार्बन मोनोक्साइड, उसके बाद क्लोराइड, ये सभी का जो कंपोनेंट होते हैं वो एक फिक्स रेशियो में होते हैं, इसलिए यौगिक है। अगला सवाल है कि एकमात्र धातु का नाम जो जीवाणुरोधी है। तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा कॉपर। उसके बाद है कॉन्स्टेशन कॉपर और डैश एक मिश्र धातु है। तो अगर बात करूँ तो ये कौन, तो कॉन्स्टेटन की बात कर रहा है तो ये किसका किसका मिस, किसका किसका कंपोनेंट होता है ये हमसे पूछ रहा है। तो अगर answer की बात करूँ तो और इसमें निकेल आ जाता है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन एक उपधातु नहीं है। तो चलिए देखते हैं कौन उपधातु नहीं है। तो जो कार्बन होते हैं ना, इसको इस गिनती में नहीं रखते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी राइट हो जाएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, मैराथन आपको पसंद आ रहा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो हमें भी सपोर्ट करिए। बहुत मेहनत लगती है इसको रिकॉर्ड करने में, आप तक लाने में, सेलेक्टिव चीज़ों को सेलेक्ट करके आप तक लाने में काफ़ी मेहनत लगती है। इसलिए आप एक लाइक, एक सपोर्ट हमें तो कर ही सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके आगे बढ़िए, शेयर करके आगे जाइए और दिल से इसे शेयर करिए। तो चलिए देखते हैं निम्नलिखित में से कौन लेड, ये लेड मतलब होता है एलईडी, यानी एलईडी मतलब होता है आपका लाइट इमिटिंग डायोड, अर्धचालक प्रौद्योगिकी में प्रयुक्त धातुओं में से एक है। तो अगर answer की बात करूँ तो गैलियम होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद है निम्न में से किस खनिज अयस्क के रूप में किसे राइट होता है, तो ये होता है आपका मैग्नीशियम, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद है विकल्पों की सूचीबद्ध धातुओं में से कौन सबसे कम प्रतिक्रियाशील हैं। तो सबसे कम प्रतिक्रियाशील होने का मतलब है कि वो वो रिएक्ट करता ही नहीं है, तो ये कौन होगा, सोना हो जाएगा। निम्नलिखित में से मिश्र धातु की पहचान कीजिए जिससे सीसा एक घटक है, यानी जिसमें सीसा एक घटक है, तो वो मिश्र धातु कौन सा है, तो वो मिश्र धातु है आपका सोल्डर। सोल्डर में क्या होता है, तो टीन होता है और सीसा होता है, ठीक है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए अगला सवाल है कि धातुएं अन्य धातुओं से टकराने पर बजने की ध्वनि करती है क्योंकि वे क्या होती है। तो बजने की ध्वनि को क्या कहते हैं, उसका कौन सा गुण होता है, तो ये होता है ध्वन्यात्मक। सोनोरस आपने नाम सुना होगा, इंग्लिश में इसको कहते हैं सोनोरस, कहते हैं सोनोरस, ठीक है, तो ये सोनोरस के कारण होता है। अगला है कि केलावेराइट नामक खनिज एक टेलुराइड खनिज है जिसमें शामिल होती है। तो इसके अंदर जो शामिल होती हैं ये कौन शामिल होती हैं, तो सोना शामिल होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि खनिज कार्नोनाइट डैश का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। तो अगर answer की बात करूँ तो ये हो जाएगा यूरेनियम, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है कांसा मिश्र धातु है तांबे और किसका, तो कांसा जो है ये तांबा और टीन का मिश्र धातु होता है, तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि 18 कैरेट सोने में तांबा या चांदी जैसी अन्य धातुओं का कितना प्रतिशत होता है, यानी जो सोना होता है तो उसका आभूषण बनाने के लिए सोने को 18 कैरेट रखते हैं और बाकी का जो चार, ये बाकी का जो आपका 6 कैरेट होता है, अठारह छः चौबीस, टोटल चौबीस कैरेट होते हैं, तो 6 कैरेट या तो तांबा मिलाते हैं या तो चांदी मिलाते हैं, तो वो कितना प्रतिशत होता है ये हमसे पूछ रहा है। तो ऑब्वियसली बात है, तो 24 यानी 6 मिलाते हैं तो टोटल 24 में से, तो परसेंटेज निकाल लीजिए, तो कितना हो गया, टोटल पच्चीस परसेंट हो गया। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होना चाहिए? ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, एप्सम का औद्योगिक नाम क्या होता है? तो एप्सम का जो औद्योगिक नाम होता है वो होता है magnesium sulphate. Option number A right हो जाएगा। अगला है कि एल्युमिनियम के सबसे महत्वपूर्ण अयस्क का नाम क्या है? तो सबसे महत्वपूर्ण अयस्क होता है बॉक्साइट, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है बर्तन बनाने के लिए कौन सी निम्नलिखित मिश्र धातु का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो ये जो सोल्डर होता है इसका उपयोग बर्तन बनाने के लिए नहीं करते हैं। आपको बताना ये है कि सोल्डर का कंपोनेंट क्या होता है, यानी सोल्डर का मिश्र धातु कौन कौन सा होता है। आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, एक एक बच्चा कमेंट करेगा, नहीं तो सबसे सबका क्लास से छुट्टी कर देंगे। शर्माइए नहीं, कमेंट कीजिए। चलिए अगला है पारद मिश्रण या अमलगम। अमलगम किसको कहते हैं आपको पता होना चाहिए, तो यही आपसे पूछ रहा है। तो अमलगम कहलाने के लिए किसी मिश्र धातु में निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक होता है? तो पारा का होना आवश्यक होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो डी यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। नेक्स्ट चैप्टर हम लोग देखने वाले हैं कौन सा? तो अम्ल, क्षार एवं लवण, यानी acid base and salt. Milk of magnesia में मौजूद क्षारीय घटक जिसका उपयोग रेचक, जिसको कहते हैं लैक्सेटिव के रूप में किया जाता है, तो वह कौन है? तो ये होता है आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। इसको कहते हैं मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। मैग्नीशिया या मैग्नीशियम एक ही चीज़ है। तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि एक अम्ल और एक क्षार के बीच की अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहते हैं? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहते हैं। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, उदासीनीकरण। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से किस लवण में क्रिस्टलीकृत जल के दस अणु नहीं होंगे? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? एप्सम salt. ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा मान अम्लीय विलयन का पीएच निरूपित करता है? तो अगर मैं यहाँ पे answer की बात करूँ तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? दो, यानी ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद अगला सवाल है कि जब क्षारीय प्रकृति के एक रसायन को हल्दी के लेप में मिलाया जाता है तो इसका रंग डैश हो जाता है। तो जब हल्दी के साथ इसको मिलाया जाता है और वो क्षारीय प्रकृति का होता है तो इसका कलर जो है लाल हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच वैल्यू क्या होती है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का जो पीएच वैल्यू होता है वो होता है दस दशमलव पाँच। ब्लीचिंग पाउडर बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस gas को शुष्क चूने से गुजारा जाता है? तो इसको गुजारा जाता है क्लोरीन से। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या होता है? तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, या इसी को कहते हैं कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पे बी आपका राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि बेकिंग सोडा का विलयन सूचक के साथ हरा रंग देता है, तो किसके साथ हरा रंग देता है? तो ये हरा रंग जो देता है ये हो जाएगा आपका चाइना रोज, चाइना रोज के साथ में। तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा।
एक्वारेजिया के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो चलिए देखते हैं। एक्वारेजिया के बारे में ये कह रहा है कि यह नाइट, यह एक्वारेजिया या फिर इसी को कहते हैं नाइट्रोहाइड्रोक्लोरिक अम्ल, अम्ल एक विलयन होता है, तो ये तो बिल्कुल सही है। उसके बाद है एक्वारेजिया को कार्बनिक यौगिकों के साथ में मिलाने पर विस्फोट हो जाता है, ये भी सही है। उसके बाद है एक्वारेजिया बहुत ऊर्जा युक्त और विस्फोट संभाव्य वाला होता है, ये भी सही है। और इसका जो अनुपात होता है ये तीन अनुपात एक होता है, जो कि यहाँ पे गलत दे रखा है, तो हमारे लिए जो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी हो गया। अगला सवाल है कि अम्लीय पदार्थों का पीएच मान कितना होता है? तो अम्लीय पदार्थों का जो पीएच मान होता है ना ये सात से कम होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है धातु ऑक्साइड स्वभाव में कैसे होते हैं? तो धातु के जो ऑक्साइड होते हैं ये स्वभाव में क्षारीय होते हैं, तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। और जबकि अगर वहीं पे अधातु कहता, अधातु के ऑक्साइड तो वो अम्लीय हो जाते हैं। अगला सवाल है कि नीला लिटमस पेपर अम्लीय विलयन के संपर्क में आने पर डैश हो जाता है, तो क्या हो जाता है भाई? तो ये लाल हो जाता है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि 25 डिग्री सेल्सियस पर तापमान पर शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो ये होता है सात, जो कि उदासीन को दिखाता है। अगला सवाल है कि जब धातु तनु अम्ल से अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस निकलती है? तो उस टाइम जो है गैस जो निकलती है ये होता है आपका हाइड्रोजन। किस पीएच पर दांत सड़ने लगता है? तो दांत जो सड़ना स्टार्ट कर देता है ये आपका पाँच दशमलव पाँच पीएच पर। उसके बाद है कि पीएच अम्ल और क्षार की अभिक्रिया क्या कहलाती है? तो अम्ल और क्षार की जो अभिक्रिया होती है इसको कहते हैं निस-, निष्प्रभावन अभिक्रिया। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं कि क्षार स्रोत का निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो चलिए देखते हैं कौन सा सुमेलित है। तो यहाँ पे आपको दे, दे रखा है कौन सा, तो अमोनियम क्लोराइड जो होता है ये खिड़की साफ करने वाली पदार्थ होती है, तो ये आपका सही है। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि अम्ल स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो चलिए किससे अम्ल यानी कौन से पदार्थ से कौन सा अम्ल निकलता है इसके बारे में सुमेलित पूछा है। तो चलिए देखते हैं कौन सा सही है। तो यहाँ पे इमली दे रखा है जो कि फॉर्मिक अम्ल गलत है। यहाँ से कौन सा निकलता है आपको पता है, टार्टरिक अम्ल निकलता है। उसके बाद है नींबू से सिट्रिक अम्ल निकलते हैं, तो ये वाला बिल्कुल कथन जो है हमारा सही है। और जबकि उसके बाद चींटी का डंक में फॉर्मिक अम्ल होते हैं, तो ये होना चाहिए, मैथनोइक होते हैं। उसके बाद है लैक्टिक अम्ल जो होते हैं ना, ये सिरका में नहीं होते हैं, ये दूध में होते हैं, दही में होते हैं। अगला है कि निम्न में से किसका पीएच मान शून्य के निकट होता है, शून्य के आसपास होता है? तो ये होता है आपका एच सी एल का, जो कि हमारे पेट में भी देखने को मिलता है, ठीक है, सांद्रित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। उसके बाद अगला सवाल है कि मानव शरीर किस पीएच सीमा के भीतर कार्य करता है? तो मानव शरीर का जो पीएच वैल्यू होता है वो सात से लेकर सात दशमलव आठ के बीच होता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है समुद्री जल में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो नमक का रासायनिक नाम की अगर मैं बात करूँ तो सोडियम क्लोराइड होता है, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद एक तरल पदार्थ का पीएच सेवन पाया गया था, तो यह कौन सा तरल पदार्थ होने की संभावना है? तो ये तरल पदार्थ जो है कौन है? पानी है। पानी का पीएच कितना होता है? सात होता है, जिसको उदासीन कहते हैं। उसके बाद है जब नीले लिटमस को किसी अज्ञात तरल में रखा जाता है तो यह लाल हो जाता है, तो तरल का नेचर कैसा है ये आपसे पूछ रहा है। तो ये तरल जो है ना ये अम्ल है, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है अम्ल वर्षा के दौरान जल का, वर्षा जल का पीएच मान कितना होता है? तो वर्षा जल का जो पीएच मान होता है ये पाँच दशमलव छः से कम होता है। और इसी acid रन के कारण, इस acid रेन के कारण क्या हो रहा है, जो ताजमहल है उसके संगमरमर वो खराब हो रहे हैं। उसके बाद है निम्नलिखित में से किस पदार्थ का पीएच सबसे अधिक होता है? तो सबसे अधिक पीएच होता है आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का, ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी राइट हो जाएगा। इन सभी में से बोला है तो आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का हो जाएगा, जो कि आपका साढ़े दस के आसपास होता है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक अम्ल क्षार का संकेतक नहीं है। तो अगर मैं बात करूं नेचुरल इंडिकेटर की, तो ये पूछ रहा है कि कौन सा नहीं है। तो अगर मैं answer की बात करूं तो ये हो जाए आपका ऑप्शन नंबर डी, अजवाइन के फूल। ठीक है, अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन फॉलिक अम्ल का दूसरा नाम है? तो फॉलिक अम्ल का जो दूसरा नाम होता है इसको कहते हैं टेरोइलग्लूटामिक अम्ल, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी हो जाएगा। उसके बाद है पीएच में पी का अर्थ क्या होता है? तो पीएच में पी का जो अर्थ होता है वो होता है पावर। तो पावर को हिंदी में यहाँ पे क्या कहेंगे, इसको कहेंगे पोटेंज। ठीक है, तो पावर ऑफ हाइड्रोजन कहते हैं इसको, क्या कहते हैं, power of hydrogen, power of hydrogen. ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है। अगर answer की बात करूँ तो सिल्वर ब्रोमाइड यही सुमेलित नहीं है, इसको कृत्रिम वर्षा के लिए उपयोग नहीं करते हैं। बाकी सारे के सारे सही है। सिल्वर आयोडाइड को करते हैं कृत्रिम वर्षा के लिए, अच्छे से नोट कर लीजिएगा, पूछा जाता है बहुत बार। इसके बाद है लिथियम बाइकार्बोनेट का गठिया उपचार के लिए, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का प्रति अम्ल के लिए। तो चलिए चलते हैं अगले सवाल पे। वाले हैं रासायनिक अभिक्रिया यानी chemical reaction. दानेदार जिंक को जब सोडियम हाइड्रोक्साइड से उपचारित किया जाता है तो यह प्रदान करता है, तो यह प्रदान करता है sodium zincate, option B right हो जाएगा। अगला है कि जल निर्माण का निम्नलिखित में से कौन सा सही कर सही समीकरण है, यानी जल बनेगा तो इसके लिए कौन सा सही समीकरण है। तो अगर answer की बात करूं तो यहाँ पे हो जाएगा कौन सा, तो H two plus O two then फिर एच टू ओ, और उसको बैलेंस भी करना है तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आपका राइट हो जाएगा। अगला सवाल है उदासीनीकरण अभिक्रिया सदैव उत्पन्न करती है, तो सदैव यानी जब भी आपका आ, acid प्लस base यानी अम्ल तथा क्षार रिएक्ट करता है तो वहाँ पे सदैव उत्पन्न करती है, क्या उत्पन्न करती है, तो वहाँ पे उत्पन्न होता है आपका आ, नमक प्लस वाटर यानी salt प्लस वाटर आपका क्रिएट होता है। तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, जब सोडियम क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करता है तो सोडियम क्लोराइड का निर्माण होता है, तो अभिक्रिया में ऊष्मा डैश होता है, तो ऊष्मा का क्या होता है ये आपसे पूछ रहा है। तो इस दौरान जो है ऊष्मा वो विकसित होती है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, सी राइट हो जाएगा। एल्युमिनियम ऑक्साइड का विद्युत अपघटन डैश का उदाहरण है, तो ये answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा अपघटन अभिक्रिया, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है, तो भौतिक परिवर्तन पूछा है, अगर भौतिक परिवर्तन की बात करूं तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कौन सा, तो जंग लगना भौतिक परिवर्तन नहीं है, मैग्नीशियम रिबन का जलना ये भी नहीं है, फलों का काटना ये भौतिक परिवर्तन हो सकता है, जल का उबलना ये भी भौतिक परिवर्तन हो सकता है, जल को उबालो वाष्प बना, वाष्प को अगेन से वाटर बना दो, ठीक है। तो आपका तीन और क्या तीन और चार होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, तो अगर मैं answer की बात करूं तो तीन और चार आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला सवाल है कि यौगिक एक्स का प्रयोग पुताई के लिए होता है और यह जल के साथ प्रबलता से अभिक्रिया कर वाई का निर्माण करता है, तो एक्स तथा वाई हैं, तो एक्स और वाई जो होता है वो कैल्शियम ऑक्साइड तथा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी राइट हो जाएगा। आप घर में जो चूना खौलाते हो पेंटिंग के लिए उसकी बात हो रही है। अगला सवाल देखते हैं कि आयरन प्लस एच सी एल ये क्या बनाएगा और साथ में बनता क्या है, तो हाइड्रोजन भी बनता है और क्या बनता है। तो अगर answer की बात करूँ तो ये फेरस क्लोराइड बनेगा, यानी ये जो आयरन है ये क्लोरीन के साथ में एडजस्ट हो जाएगा और हाइड्रोजन है ये अलग दिख रहा है आपको, तो डी राइट हो जाएगा। उस खाद्य सामग्री को पहचानिए जो किण्वन के, के परिणाम स्वरूप बनती है, तो राइट answer हो जाएगा कौन सा, तो यहाँ पे हो जाएगा चावल को पकाना, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद है धातु यौगिक ए बुदबुदन उत्पन्न करने के लिए तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है। अभिक्रिया के दौरान उत्पन्न gas एक प्रज्वलित मोमबत्ती को बुझा देती है, तो वो gas कौन सी है, तो मोमबत्ती कब बुझ सकता है आपको पता होना चाहिए। जब कोई आग जल रहा होता है तो उसको बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड होता है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है लाल गर्म स्थिति में लौह वाष्प के साथ प्रतिक्रिया कर यह क्या बनाता है, तो ये बनाता है आयरन ऑक्साइड और हाइड्रोजन gas, ठीक है। तो आयरन का दो रूप होता है आपका, जिसको फेरिक और फेरस कहते हो, तो यहाँ पे दोनों बनता है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित के विषय में कौन सा कथन गलत है, तो चलिए देखते हैं कौन सा कथन गलत है। तो यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो लेड ऑक्साइड जो है ये हो गया लेड ऑक्साइड, कह रहे कि ये ऑक्सीकृत हो रहा है, नहीं ये आपका कथन गलत है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद है कि निम्नलिखित अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए, तो यहाँ पे ये पूर्ण कैसे होगा, तो ये है आपका एल्युमिनियम ऑक्साइड और उसके बाद एच सी एल के साथ रिएक्ट करता है, तो ये यहाँ पे क्या होता है डिस्प्लेस हो जाता है, एल्युमिनियम सेट हो जाएगा किसके साथ, तो क्लोरीन के साथ में। तो आपका जो इधर ऑक्सीजन है और इधर एच हाइड्रोजन है, ये क्या बना देगा, वाटर बना देगा। तो कितना मॉलिक्यूल वाटर बनेगा, तो ये बनेगा आपका तीन मॉलिक्यूल वाटर बनेगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं ये चीज़ आपको क्लियर है। और ये सवाल आप देख सकते हैं बिहार एसआई में पूछा गया है। बिहार एसआई में इससे पहले एक सवाल दिखा है chemistry का, ये भी देखिए दो सवाल आपका chemistry से अभी तक दिख चुका है। इसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा कारक अभिक्रिया दर पर कोई प्रभाव नहीं डालता, तो यह है एंथैल्पी में परिवर्तन, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा हैबर प्रोसेस का उपयोग करके उत्पादित किया जाता है, तो हैबर प्रोसेस से उत्पादित करता है अमोनिया को, तो ऑप्शन यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, तो रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है कागज का जलना। मान लीजिए आपने कागज को जला ही दिया तो क्या आप उसे दोबारा से ला सकते हो क्या? नहीं ला सकते ना, तो यह है आपका रासायनिक परिवर्तन। अगला सवाल देखते हैं कि विद्युत अपघटनी प्रक्रिया में कौन सा तत्व प्राप्त होता है, तो यहाँ पे होता है कौन सा, तो मैग्नीशियम होता है प्राप्त, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। डैश संश्लेषण में क्योलिन बनाने के लिए प्राथमिक अमीन और एल्डिहाइड को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है, तो राइट answer हो जाएगा आपका डाइवनर मिलर, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो बी। इसके बाद है डैश बीटा कीटो एस्टर की अमोनिया या प्राथमिक अमीन की उपस्थिति में अल्फा क्लोरोकीटोन के साथ अभिक्रिया से पायरोल व्युत-, पायरोल व्युत्पन्न का संश्लेषण है। तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा आपका कौन सा, हेज पायरोल संश्लेषण, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो सी राइट हो जाएगा। इसके बाद है अपघटन होने पर चूने का पत्थर डैश और कार्बन डाइऑक्साइड देता है। तो चलिए किसका अपघटन होने पर यानी किसको तोड़ने पर, तो ये होता है आपका कैल्शियम ऑक्साइड को तोड़ने पर। तो यहाँ पे बनता है चूने का पत्थर, यानी कैल्शियम ऑक्साइड को जब आप तोड़ेंगे तो ये कैल्शियम बनता है, प्लस में क्या बनता है, क्या कह रहा है, चूने का पत्थर कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड देता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा यहाँ पे आपका, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है कि ठंडे जल के साथ में तेजी से अभिक्रिया करता है, कौन करता है ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया, तो ये हो जाएगा आपका पोटेशियम, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी राइट हो जाएगा। यूरिया आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला नाइट्रोजन आधारित उर्वरक है जो अमोनिया और डैश के बीच रासायनिक अभिक्रिया द्वारा बनता है, तो ये है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा, तो सी राइट हो जाएगा। इसके बाद है कि क्षारीय धातु ठंडे पानी के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है जिसके परिणाम स्वरूप डैश का विस्थापन होता है, तो इसके दौरान जो है हाइड्रोजन का विस्थापन होता है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु हवा में नम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करती है और धीरे धीरे अपनी चमकदार भूरी सतह को खो देती है और हरे रंग का कोट प्राप्त करती है, तो ये कौन है, पहचानते होंगे आप, तो ये है तांबा। इसके बाद है कि निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया के कारण फास्फोरस, सल्फर और क्लोरीन का उपयोग करते हुए घरेलू विरंजक निर्मित होते हैं, तो ये होते हैं अनुपातहीन अभिक्रिया। उसके बाद है किस तत्व के परमाणु हाइड्रोजन के साथ संयोग करके जल देते हैं, तो ये जल का निर्माण होता है ऑक्सीजन के साथ में, हाइड्रोजन का निर्माण। इसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन संयोजन अभिक्रिया का प्रकार नहीं है। संयोजन अभिक्रिया में क्या होता है कि दो तत्व मिलके क्या करते हैं, एक नया बनाता है। तो अगर यहाँ पे answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करना। तो जब गर्म करेंगे तो ये टूट जाएगा, तो दो अलग अलग बन जाएगा, यानी एक को तोड़ कर क्या बन जाएगा, दो अलग अलग बन जाएगा। तो इसको कहते हैं वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। चलिए अगला है कि लोहे में जंग लगना डैश का उदाहरण है। तो लोहे में जंग लगना ये संरक्ष संक्षारण का उदाहरण यानी कोरोजन का उदाहरण है। कोयले का जलना एक प्रकार का है, तो कोयले का जो जलना है ये आपका संयोजन अभिक्रिया है, यानी कोयला मतलब कार्बन, जलना मतलब ऑक्सीजन, तो दो मिलके एक नया बनाता है क्या, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो ये आपका एक अलग हो जाता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि जब बेरियम क्लोराइड को पतले सल्फ्यूरिक acid में मिलाया जाता है तो आपको क्या दिखता है? तो हमें क्या दिखता है भाई, तो सफ़ेद अवक्षेप दिखता है। तो ऑप्शन यहाँ पे डी हमारा राइट answer हो जाएगा। इस चैप्टर से बहुत कम सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन जो पूछे जाते हैं वो फिक्स होते हैं और वही रिपीट करते रहते हैं। तो चलिए इसको भी खत्म कर लेते हैं। तो पहला सवाल है कि ब्रह्मांड में पाई जाने वाली सबसे हल्की और सबसे प्रचुर तत्व निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये होता है हाइड्रोजन। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। gas के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो अगर यहाँ पे राइट answer की बात करूँ तो gas का ना तो कोई निश्चित आकार होता है और ना ही कोई आयतन होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे डी यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, दहन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा gas अनिवार्य होता है? दहन मतलब आग लगने के लिए, तो इसके लिए निश्चित जो होता है वो होता है ऑक्सीजन। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। नाइट्रस ऑक्साइड एक रंगहीन और गंधहीन पदार्थ है जिसे डैश के नाम से भी जाना जाता है। तो इसको किस नाम से जानते हैं? तो इसको जानते हैं लाफिंग gas के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका राइट answer हो जाएगा। उसके बाद है विद्युत नियंत्रित विज्ञापन के साइनाइड बोर्ड की विषय वस्तु को सक्षम रखने के लिए निम्नलिखित में से किस gas का प्रयोग किया जाता है? तो ये gas होता है कौन सा? तो नियॉन होता है। तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। वातावरण में कितनी प्रतिशत मात्रा में नाइट्रोजन gas उपस्थित होती है? तो ये कितनी है? तो 78% उपस्थित हैं। जबकि अगर वहीं ऑक्सीजन की बात करूं तो 21% के आसपास है। तो इन दोनों को पूछा ही जाता है, लेकिन अब जो पूछा जाने लगा है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पूछा जाने लगा है। तो आप हमें कमेंट करके बताइए कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में कितनी है। अगला सवाल देखते हैं, पृथ्वी gas की एक परत से आच्छादित है, इसे क्या कहा जाता है? तो इसको जो कहा जाता है वायुमंडल। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि रेडॉन के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो रेडॉन के बारे में जो कथन गलत है, रेडॉन gas का हरा रंग होता है। तो ये कथन गलत है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हमारा राइट answer हो जाएगा। उसके बाद है पृथ्वी का वायुमंडल मुख्य रूप से किन दो गैसों से मिलकर बना होता है? तो मुख्य रूप से पूछा है दो गैस, तो मुख्य रूप से दो गैस कौन सा होता है ये बातें आपको पता है। तो ये होता है ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। नाइट्रोजन 78% और ऑक्सीजन 21% अप्रॉक्स होता है, तो लगभग लगभग 99% तो यही हो गया। और उसके बाद एक परसेंट में सारे आ जाते हैं, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की अगर मैं बात करूं तो कार्बन डाइऑक्साइड कितने आते हैं, 0.03% आ जाते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं कि किस नियम से यह स्पष्ट किया गया है कि सभी गैसों के समान आयतन में दाब व ताप की समान अवस्था के अंतर्गत अणुओं की संख्या समान होती है। तो ये नियम बताता है आपका एवोगाद्रो का नियम। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे ए यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से किसे लाफिंग गैस कहते हैं? तो लाफिंग गैस किसको कहते हैं, अभी जस्ट हम लोगों ने देखा था, ये होता है नाइट्रस ऑक्साइड होता है। नाइट्रस ऑक्साइड मतलब एन टू ओ। ठीक है, चलिए अगला सवाल है कि एक जलती हुई मोमबत्ती के ऊपर जब एक उल्टे ग्लास को रखा जाता है तो कुछ समय बाद ज्वाला बुझ जाती है, यानी वो जो मोमबत्ती होता है वो बुझ जाती है। यह इसकी अनु उपलब्धता के कारण होती है, यानी किसके अब्सेंस के कारण ऐसा होता है। तो ये होता है कि वहाँ पे जो है ऑक्सीजन क्या हो गए, ख़त्म हो चुके हैं, ऑक्सीजन उपस्थित नहीं है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी गैस सुअरों के काटने से पूर्व एनेस्थेसिया के लिए प्रयोग की जाती है, यानी सुअर को काटने से पहले उसको बेहोश करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो ये होता है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो डी हो जाएगा राइट। उसके बाद है आमतौर पर कोयले की खानों में विस्फोट पैदा करने के लिए कौन सी गैस लाई जाती है उपयोग में, तो ये गैस होती है methane. यानी आमतौर पर कोयले की खानों में जो विस्फोटक होते रहते हैं, विस्फोट होते रहते हैं, वहाँ पे methane होती है, उपयोग नहीं की जाती है। ऑलरेडी methane वहाँ पे अवेलेबल होते हैं, जिसके कारण आग लग जाती है, विस्फोट होते रहता है। ओजोन डैश का एक अपरूप है, तो ओजोन की अगर मैं बात करूं तो ये होता है ऑक्सीजन का अपरूप। ओजोन का आपको फार्मूला अगर मैं बता दूं तो ये होता है ओ थ्री, ये भी आपका सवाल पूछा जा चुका है। एक आदर्श गैस एक मोल दो सौ तिहत्तर केल्विन और एक एटॉमिक यानी एक एटीएम दाब पर आ, कितना लीटर आयतन घेरता है, तो इसका आयतन जो होता है ये होता है आपका 22.4 लीटर। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है कार्बन मोनोक्साइड में प्रत्येक एक ग्राम कार्बन के लिए लगभग कितना ऑक्सीजन होती है, तो ये ऑक्सीजन होती है total 1.33 gram. Option number A right हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नोबेल गैस अचेत शून्य करने के लिए उपयोग की जाती है, यानी मतलब बेहोश करने के लिए उपयोग की जाती है, तो ये answer की बात करूँ तो ये होता है आपका जेनॉन। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक अक्रिय गैस नहीं है, तो answer की बात करूँ तो ये हाइड्रोजन जो है अक्रिय गैस नहीं है, जबकि नियॉन, हीलियम, आर्गन अक्रिय गैस हैं। क्यों? क्योंकि इसके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ज़ीरो होते हैं, यानी अंतिम कक्षक में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है वो शून्य होती है। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सी गैस चूना को दुधिया कर देती है? तो अगर answer की बात करूं तो ये होता है आपका carbon dioxide, option number D. उसके बाद है गोताखोरों को सांस लेने संबंधी क्रिया में उपयोग की जाने वाली गैसें कौन सी होती है? तो गोताखोर जो होते हैं वो अपने सिलेंडर के अंदर ऑक्सीजन तथा हीलियम के मिक्सचर को लेकर जाते हैं। उसके बाद है डैश कहता है कि वाष्पशील द्रवों के लिए विलयन के लिए विलयन के प्रत्येक घटक का आंशिक वाष्प दाब विलयन में मौजूद मोल के समानुपाती होती है। तो ये कौन सा नियम कहता है? तो ये नियम बताता है राउल्ट का नियम, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। आप इसी को इसी तरह याद रख लीजिए, आपको जो है एग्जाम के अंदर बिल्कुल हूबहू ऐसा ही दिखेगा, कोई चेंजिंग नहीं दिखेगा। उसके बाद है कौन सा रासायनिक नियम कहता है कि सॉफ्ट ड्रिंक और सोडा की बोतलों को उच्च दाब में बंद किया जाता है ताकि कार्बन डाइऑक्साइड की घुलनशीलता में वृद्धि हो। तो ये कौन सा कहता है? तो हेनरी का नियम कहता है। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है, क्या कहता है अगला सवाल कि किस नियम के अनुसार एक आदर्श गैस का आयतन निरंतर पूर्ण दाब आयतन दाब पर पूर्ण तापमान के अनुलोमपाती होता है। answer की बात करूं तो राइट answer यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका चार्ल्स का नियम। तो यहाँ पे ऑप्शन तो है नहीं, शायद आगे हैं, तो चलिए देख लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी है आपका, चार्ल्स का नियम कहते हैं उसको। तो चलिए अब स्टार्ट करने वाले हैं हम लोग सेल एंड battery को। पहला सवाल है आपके सामने कि धातु की छड़ें द्रव में डूबी होती हैं जिससे जिनसे बैटरियों के परिपथ में संलग्नित किया जाता है तो डैश कहलाता है। तो उसको क्या कहते हैं? तो इलेक्ट्रोड कहते हैं उसको। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है कि निम्न में से किस सेल का उपयोग घड़ियों में नहीं होता है? तो घड़ी के अंदर जो है लेड acid सेल का उपयोग नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। इसके बाद है अगला सवाल कि लिथियम अयस्क को प्रोसेस करके battery ग्रेड पदार्थ का उत्पादन करने वाली भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो ये स्थापित की जाएगी गुजरात के अंदर, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि आयनों के स्वतंत्र प्रवास का डैश नियम कहता है कि एक विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता को विद्युत अपघट्य के ऋणायन और धनायन के निजी योगदानों के जोड़ के रूप में दर्शाया जा सकता है। तो ये है, ये कौन सा नियम है? तो कार्ल राउस हो जाएगा, कार्ल राउस का नियम, ऑप्शन डी। उसके बाद है कि साधारण battery में निम्नलिखित में से कौन सा रसायन होता है? तो battery के अंदर जो साधारण battery होता है उसमें सल्फ्यूरिक acid होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि गैल्वेनिक सेल में अर्ध सेल जिनमें ऑक्सीकरण होता है उसे डैश कहा जाता है तथा उसमें विलयन के सापेक्ष में एक ऋणात्मक विभव होता है। तो अगर answer की बात करूं तो एनोड होता है। उसके बाद है कि मोटर वाहन की battery में कौन सा अम्ल का उपयोग किया जाता है? तो चलिए answer की अगर मैं बात करूं तो उसको बोलते हैं सल्फ्यूरिक अम्ल, यानी H two S O four बोलते हैं। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है। चलिए आगे चलते हैं।
हम लोग देखने वाले हैं कार्बन रिलेटेड चैप्टर, जिनमें से कि पहला क्या देखेंगे तो alcohol एवं कार्बनिक अम्ल। तो पहला सवाल है आपके सामने कि जब वायु में alcohol दहन करता है तो ऊर्जा डैश के रूप में मुक्त होती है। तो ये ऊर्जा जो है गर्मी तथा प्रकाश के रूप में मुक्त होती है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखते हैं यहाँ पे कौन सा कथन सही नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे इथेनॉल पानी में नहीं घुलता, ये वाला कथन गलत है। उसके बाद है मिथाइल प्रोपेन डैश का समायव है। तो अगर यहाँ पे answer की बात करूँ, जो मिथाइल प्रोपेन होते हैं ये होते हैं एन ब्यूटेन, एन ब्यूटेन के समायव होते हैं। उसके बाद है श्रृंखलन का गुण डैश में प्रबल होता है। तो सबसे ज़्यादा प्रबल जो गुण देखने को मिलता है हमें कार्बन में देखने को मिलता है श्रृंखलन, यानी सीरीज यानी चैन की बात कर रहा है। इसके बाद है कि निम्न में से किसकी शक्तिशाली फली गंध होती है। तो answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा कौन सा, ethyl acetate, option number D यहाँ पे राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्न में से कौन एक एल्डिहाइड है। तो एल्डिहाइड की बात करूँ तो एल्डिहाइड है प्रोपेनल, एक एल्डिहाइड है। इसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सी कुछ बर्तन युक्त यौगिकों में से हैं जिन्हें कार्बनिक रूप से वर्गीकृत नहीं किया गया है। तो राइट answer की बात करूँ तो ये हो जाएगा साइनाइड, ऑप्शन नंबर सी। उस तत्व का नाम बताइए जिनका किसी यौगिक को कार्बनिक यौगिक में वर्गीकृत करने के लिए उस यौगिक में होना आवश्यक होता है। तो ये किसको, किसकी बात कर रहे हैं, तो ये होता है कार्बन, यानी कार्बनिक यौगिकों के अंदर कुछ हो ना हो कार्बन जरूर मिलेगा आपको। इसके बाद है कि निम्न में से कौन सी मीठी महक वाला पदार्थ है। तो मीठी महक वाला जो पदार्थ है वो है आपका ester, option number C right हो जाएगा। अगला सवाल है निम्न में से कौन एक असंतृप्त कार्बनिक, असंतृप्त कार्बन यौगिक नहीं है। तो ये हो जाएगा ब्यूटेन, ये क्या है तो संतृप्त है। इसके बाद है कि कार्बन के निम्न में से किस कार्यात्मक समूह में ऑक्सीजन नहीं होता है। तो answer की बात करूं तो ये हो जाएगा हैलोजन, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे बी हो जाएगा। प्रोपेन में कितने कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं, तो प्रोपेन की अगर बात करूँ तो इसको कहते हैं सी थ्री, इसको कहते हैं C three H six, H six नहीं कहते हैं, एच एट कहते हैं। तो आप यहाँ पे देख लीजिए थ्री कार्बन और आठ क्या होते हैं तो हाइड्रोजन होते हैं। तो राइट answer कौन सा, तो बी यहाँ पे राइट answer हो जाएगा। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि ब्यूटेन का सूत्र क्या होता है। तो ब्यूटेन का सूत्र की अगर बात करूँ तो बिल्कुल नॉर्मल सा है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अब आप हमें कमेंट करिए कि ये जो आप देख रहे हैं ऑप्शन नंबर कौन सा, ये डी, डी में ये किसका रासायनिक नाम, इसका रासायनिक नाम क्या है आपको ये बताना है। अगला सवाल है कि उन तीन कार्बन अणुओं को क्या कहा जाता है जो सभी जीवों में पोषण की प्रक्रिया के पहले चरण के दौरान ग्लूकोज के छह कार्बन अणुओं से टूटते हैं। तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा पायरुवेट, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। उसके बाद है डाइक्लोरो डाइक्लोरो डाइफ्लोरो फ्लोरोमीथेन का रासायनिक सूत्र कौन सा है? तो राइट answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एलोट्रॉपिक रूप है? तो कार्बन का एलोट्रॉपिक रूप की बात करूँ तो ये होता है ग्रेफाइट। तो आपने पढ़ा है कि ग्रेफाइट, उसके बाद बकमिंस्टर फुलेरिन और हीरा, ये क्या होते हैं? एलोट्रॉप होते हैं। अगला सवाल है कि उन प्रतीकों में जिनका सामान्य अर्थ है निम्नलिखित में से किसका प्रयोग परमाणु द्रव्यमान की इकाई को परिभाषित करने के लिए मानक रूप में किया जाता है? तो answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कार्बन बारह। उसके बाद है एक बेंजीन अणु की संरचना में बंधन कोण आ, क्या होता है? तो बंधन कोण की अगर बात करूँ तो डिग्री में ये वैल्यू बताना है। तो बंधन कोण की अगर बात करूँ तो ये होता है one twenty degree, option number C हो जाएगा। कार्बन के कुल कितने प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं? तो इसके कुल तीन समस्थानिक होते हैं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। और वो कौन कौन से होते हैं ये भी आपको पता है। उसके बाद है असंतृप्त कार्बन यौगिक किसके साथ जलते हैं? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा पीली कालिख की लौ के साथ में, ऑप्शन यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सी gas प्राकृतिक रूप से फास्फोरस युक्त कार्बनिक पदार्थों के अवायवीय क्षय के माध्यम से बनती है? तो answer की बात करूँ तो हो जाएगा फॉस्फीन, ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक यौगिक का निर्माण करता है? तो answer की बात करूँ तो बिल्कुल कार्बन हो जाएगा। इसके बाद है ग्राफीन क्या होता है? तो ग्राफीन आपको बताया था कि ग्राफीन ये रिलेटेड करिए ग्रेफाइट से, तो ग्रेफाइट क्या होता है? तो अपरूप होता है, तो ये कार्बन का अपरूप होता है, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि जैव सभी जैव यौगिकों में आवश्यक मूल तत्व कौन सा है? तो मूल तत्व की अगर बात करूँ तो ये होता है कौन सा? तो कार्बन होता है। यानी सभी जैव यौगिकों में जितने भी यौगिक होते हैं जिसमें जीवन है तो उन सब वो सभी के सभी चीज़ें किससे? तो वो कार्बन से मिलके बना हुआ है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा? तो बी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि निम्न में से किसको वुड स्प्रिट भी कहा जाता है? वुड स्प्रिट किसको कहते हैं? तो मिथाइल alcohol को कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। इसके बाद है कि जौ के अंकुरित बीजों के किण्वन से बने शराब को कहते हैं। तो इस शराब को क्या कहते हैं? तो बियर कहते हैं इसको। उसके बाद है सी टू एस सिक्स किस प्रकार का हाइड्रोकार्बन है? तो सी टू एस सिक्स जो है ये एल्केन टाइप का हाइड्रोकार्बन है। और एल्केन का जो सामान्य सूत्र होता है वो क्या होता है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, एक एक बच्चे का कमेंट आना चाहिए। अगला सवाल है कि विकृत alcohol क्या होता है? तो विकृत alcohol की अगर मैं बात करूं तो ये होता है ethanol plus methanol, option number कौन सा? तो सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है इथेनॉल की कैलोरीफिक वैल्यू कितना होता है? तो इसकी वैल्यू की अगर मैं बात करूँ तो ये होता है बावन दशमलव दो दो, ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला जो सवाल देखने वाले हैं हम लोग ईंधन से देखने वाले हैं, यानी फ्यूल से देखने वाले हैं। तो चलिए फ्यूल को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि वाहनों में मिलावटी ईंधन उत्सर्जन बढ़ाता है, तो क्या चीज़ का उत्सर्जन बढ़ाता है? तो ये हाइड्रोकार्बन का उत्सर्जन बढ़ाता है।
और साथ ही साथ जो है कार्बन मोनोऑक्साइड का उत्सर्जन बढ़ाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा ए बिल्कुल राइट answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा इसको। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि इनमें से किसको ईंधन सेल कहा जाता है? तो ईंधन सेल कहा जाता है आणविक ऑक्सीजन को, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्न में से किसे जीवाश्म ईंधन के रूप में नहीं माना जाता है? तो ये जलाऊ यानी जलाने वाली जो लकड़ी होती है उसको नहीं माना जाता, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से किसे तरल सोना कहा जाता है? तो तरल सोना कहा जाता है किसको? तो petrolium को कहते हैं, लिक्विड गोल्ड। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है ईंधन के कैलोरी मान का मात्रक निम्नलिखित में, निम्नलिखित रूप में से किस रूप में व्यक्त किया जाता है? तो इसको जो व्यक्त किया जाता है ये किया जाता है के जे पर के जी में, ठीक है, किलो जूल पर के जी में। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? तो चलिए देखते हैं ऑप्शन। अब answer की बात करूँ तो डी हो जाएगा राइट answer, लकड़ी। जेट हवाई जहाज़ों में प्रयुक्त होने वाली ईंधन कौन सी होती है? तो उसमें जो प्रयोग की जाती है इसको कैरोसिन, कैरोसिन को यूज करते हैं, यानी किरोसिन तेल को जेट हवाई जहाज़ के अंदर। उसके बाद अगला सवाल है कि पर्यावरणीय प्रदूषण का मुख्य कार-, मुख्य कारण इसका उपयोग होता है। तो पर्यावरण प्रदूषण जो होता है वो किसके कारण होता है? तो ये जो कारण होता है ना, सबसे बड़ा कारण होता है जीवाश्म ईंधन का उपयोग करना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हमारा राइट answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक निम्न श्रेणी का भूरा कोयला है जो कि उच्च नमी सामग्री के साथ नरम होता है? तो ये कौन सा होता है? तो ये होता है लिग्नाइट। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। और वहीं पे अगर एंथ्रासाइट की अगर मैं बात करूँ तो ये उच्च क्वालिटी का कोयला होता है। इसके बाद है निम्न में से किस ईंधन का उष्मीय मान पेट्रोल के बराबर होता है? तो पेट्रोल के बराबर होता है किसका? तो ये कैरोसिन का होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे भी राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा न्यूनतम वायु प्रदूषण करता है? तो ये है आपका हाइड्रोजन, जो कि न्यूनतम वायु प्रदूषण करता है। उसके बाद इसको भविष्य का ईंधन भी कहते हैं। गैसोहॉल किसका मिश्रण होता है? तो गैसोहॉल जो मिश्रण होता है ये किसका होता है? तो गैसोलीन और एथेनॉल का होता है। तो ये हो गया आपका गैसोहॉल का मिश्रण। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि निम्नलिखित में से किसने गोबर गैस प्रणाली का आविष्कार किया? तो ये किया हुआ था सीवी देसाई के द्वारा गोबर गैस के प्रणाली का उपयोग। इसके बाद है कि बायोगैस संयंत्र से निष्कासित कौन सी गैस ईंधन के रूप में प्रयोग की जाती है? तो ईंधन के रूप में प्रयोग की जाने वाली जो गैस होती है इसको कहते हैं methane, यानी सी एच फोर फोर, इसको मार्स गैस भी कहते हैं। निम्नलिखित में से किसका अधिकतम तापजनक मान होता है? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer petrolium एवं प्राकृतिक गैस। पहला क्वेश्चन है प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक कौन सा है? तो answer की बात करूँ तो ये methane हो जाता है। उसके बाद है आ, petrolium को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो petrolium को मुख्यतः जो है किससे जानते हैं? तो ब्लैक, ब्लैक गोल्ड के नाम से जानते हैं।
और एक और नाम हम लोग हम लोगों ने देखा था कौन सा, तो वो था लिक्विड गोल्ड। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन तरल पदार्थ सर्वाधिक ज्वलनशील है? तो अगर यहाँ पे answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा पेट्रोल, काफ़ी ज़्यादा ज्वलनशील होता है। सीएनजी को वाहनों में ईंधन के रूप में भरने के लिए कितने किलोग्राम पर सेंटीमीटर तक दबाया जाता है? तो इसको दबाया जाता है कितना तक? तो इसको दबाते हैं 200 से 250 तक। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। petrolium में मौजूद निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक आंतरिक दहन और रिफाइनरियों को के कुछ हिस्सों में जंग का कारण बन सकता है? तो अगर answer की बात करूँ तो ये होता है सल्फर, यानी उसी को गंधक बोलते हैं। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सी gas कोयला के खदानों में विस्फोट का कारण बनती है? तो विस्फोट का जो कारण बनती है ये बनती है methane. ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। इसके बाद है कि घरों में खाना पकाने के लिए एलपीजी जो प्रयोग की जाती है तो उस एलपीजी के अंदर कौन कौन से gas मिक्स होते हैं ये हमसे पूछ रहा है। तो अगर answer की बात करूँ तो इसके अंदर मेनली जो होते हैं प्रोपेन होते हैं और ब्यूटेन होते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। इसके बाद देखते हैं अगला सवाल कि निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन है? तो जीवाश्म ईंधन की अगर मैं बात करूँ तो ये कौन है? तो ये होता है सीएनजी। सीएनजी जो बनते हैं वो जीवाश्म ईंधन होते हैं, जीवाश्म से बनते हैं। उसके बाद है अगला सवाल, ये क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणता के प्रचालन के लिए प्रयुक्त होती है? तो देखिए सीटेन संख्या जो शुद्धता को दिखाता है, अब किसके शुद्धता को दिखाता है तो इसके लिए मैं आपको एक लॉजिक बता देता हूँ। याद रखिए सी डी पी ओ, क्या याद रखना है? C D P O. C for होता है सीटेन नंबर किसके लिए? तो ये होता है डीजल के लिए, डी फॉर डीजल। और उसके बाद पी फॉर पेट्रोल होता है जिसके लिए क्या यूज होता है? तो ऑक्टेन नंबर होता है। तो ऑप्शन नंबर, अब चलिए देखते हैं ऑप्शन को, तो राइट answer हो जाएगा कौन सा? तो सी हो जाएगा। अगला चैप्टर हम लोगों के सामने प्लास्टिक बहुलक और संश्लेषित रेशा। तो चलिए पहला सवाल देखते हैं। एक बार ढाले जाने के बाद गर्म करके नर्म नहीं किए जा सकने वाले प्लास्टिक को क्या कहते हैं? तो उस टाइप के जो प्लास्टिक होते हैं उसको कहते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि किसी भी प्राकृतिक कच्चे माल के बिना बनाया गया एक मानव निर्मित फाइबर, यह कोयले और पानी हवा से तैयार किया गया था, तो यह पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर था। तो ये कौन है? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा नायलॉन। नायलॉन जो है ये पहला पूर्ण सिंथेटिक फाइबर जो कि मानव द्वारा निर्मित है। अगला सवाल कि किस बहुलक को प्राप्त करने के लिए एकलक कैप्रोलैक्टम का बहुलीकरण किया जाता है? तो ये किया जाता है नायलॉन सिक्स को प्राप्त करने के लिए। उसके बाद है डैश को छोड़कर निम्नलिखित सभी संघनन बहुलक होते हैं। तो ये कौन है? तो ये है polypropylene, option number B right हो जाएगा। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से किस तंतु को कृत्रिम रेशा भी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है रेयॉन को। रेयॉन जो होते हैं ये कृत्रिम रेशा होता है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा ताप दृढ़ प्लास्टिक है? तो अगर answer की बात करूँ तो ये हो जाएगा बैकेलाइट, ऑप्शन नंबर कौन सा? तो ए हो जाएगा। इसके बाद है अगला सवाल क्या कह रहे हैं कि हालांकि पॉलिस्टर एक संश्लेषित तंतु है यानी फाइबर है, तब भी वह नायलॉन जैसे अन्य संश्लिष्ट तंतुओं की तुलना में गर्मियों में पहनने में आसानी होती है, क्योंकि यह ये जो होती हैं वजन में हल्की होती हैं और अच्छी लचीला होता है यानी प्रत्यास्थ होता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि रेशम तंतु डैश से प्राप्त किए जाते हैं, तो ये प्राप्त किए जाते हैं कोकून से, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। फॉर्मेल्डिहाइड के साथ गर्म करने पर डैश तिर्यक बंधन निर्मित करके एक दुर्गलनीय ठोस पदार्थ तैयार करता है जिसे बैकेलाइट कहते हैं। तो किसके साथ गर्म करता है? तो अगर answer की बात करूँ तो ये हो जाएगा कौन? नोवलेक, ऑप्शन नंबर कौन सा? तो ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है रेयॉन कपड़ा बनाने के लिए निम्न में से किस फाइबर का उपयोग किया जाता है? तो answer की बात करूँ तो ये होता है सेलुलोज, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि पाइप, मेडिकल डिवाइस, वायर एवं केबल इंसुलेशन जैसे अनुप्रयोगों में व्यापक रूप से उपयोग की जाने वाले एक उच्च सामर्थ्य थर्मोप्लास्टिक पदार्थ जिसको पीवीसी कहते हैं, तो इसका फुल फॉर्म बताना है। तो फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूँ, ये रेलवे में भी पूछा गया था, तो फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूँ तो इसको क्या कहा जाता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड कहा जाता है। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन संश्लेषित रसायन ओजोन परत में क्षय होने का कारण बनता है? तो ये कौन है? तो ये है आपका सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला है कि सिंथेटिक फाइबर में आग पकड़ लेता है, हालांकि फायरमैन की वर्दी में आग प्रतिरोधी बनाने के लिए डैश प्लास्टिक का लेप होता है। तो कौन से प्लास्टिक का लेप होता है? तो मैला मैलामाइन का लेप चढ़ाया होता है उसके ऊपर। इसके बाद है कि परिशोधन एवं विरंजन की प्रक्रिया से गुजरने के बाद 99% कपास किस बहुलक से बना होता है? तो ये बना होता है किसका? तो सेलुलोज का बना होता है। अगला सवाल है डैश एक तरल पदार्थ है जिसका इस्तेमाल आमतौर पर कांच तापमापी में मौजूद तरल के रूप में किया जाता है। तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer क्या हो जाएगा? alcohol. अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कहता है कि निम्न में से कौन सा एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? तो राइट answer की बात करूं तो हो जाएगा कौन सा? तो नायलॉन, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद है, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था ये क्या है, तो ये आपका संश्लेषित है यानी मानव द्वारा बनाया गया है। इसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पदार्थ प्राकृतिक बहुलक है? तो प्राकृतिक बहुलक की बात करूँ तो ये हो जाएगा रेशम। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन बहुलक एक थर्मोप्लास्टिक नहीं है? तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? तो नियोप्रीन। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे बी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला है सिंथेटिक फाइबर के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे गलत कथन जो है ये आपका सी है, प्राकृतिक रबर से कम टिकाऊ, ये वाला कथन गलत है। उसके बाद है निम्नलिखित बहुलकों में से किसका उपयोग ना चिपकने वाली कढ़ाई के निर्माण में किया जाता है? तो आपने नाम सुना होगा कि इसका टेफ्लॉन का नाम सुना होगा, तो ये टेफ्लॉन होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प का निर्माण काठ की लुगदी से किया जाता है? तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer हो जाएगा रेयॉन। साबुन एवं अपमार्जक। पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा साबुन के अणुओं के दो सिरों का एक गुणधर्म नहीं है? सिरा मतलब इंड होता है। तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer हो जाएगा एक सिरा जलरागी जबकि दूसरा सिरा जलविरागी होता है। तो ये वाला गुणधर्म जो है इसका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि सफ़ेद शर्ट में लगे हल्दी के दाग को जब साबुन से धोया जाता है तो वह लाल हो जाता है, क्योंकि थोड़ा देर पहले हम लोगों ने देखा हुआ था। तो ऐसा इसलिए हो पाता है क्योंकि उसके ऊपर क्या होता है कि साबुन प्रकृति में क्षारीय होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि एसिडिक ड्रेन क्लीनर या डैश डैश या डैश अम्ल से बने हैं जो मोटे बालों, भोजन, ग्रीस, साबुन के मैल या पेपर आधारित गंदगी को 15 मिनट या उससे कम समय में साफ करने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली होते हैं। तो चलिए अगर answer की बात करूं तो राइट answer हो जाएगा सल्फ्यूरिक और हाइड्रोक्लोरिक। ऐसा लग रहा है ये क्वेश्चन पढ़ने पर या ये चैप्टर करने पर कि सर्फ का प्रचार कर रहे हैं। पहले विश्वास करो, पहले इस्तेमाल करो, फिर विश्वास करो। अगला है कि अपमार्जक जिसको detergent कहते हैं में मुख्य रूप से कौन सा रसायन मौजूद होता है? तो detergent में मुख्य रूप से जो मौजूद रसायन होता है उसको कहते हैं सोडियम कार्बोनेट। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे भी हमारा राइट answer हो जाएगा। इसके बाद अगला सवाल है कि साबुन ग्रीस को हटाता है। ग्रीस से आप परिचित होंगे, किसको कहते हैं ग्रीस जानते होंगे। तो साबुन ग्रीस को हटाता है, पायसीकरण द्वारा हटाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल है कि कपड़ा साफ करने में प्रयोग होने वाला detergent कौन सा होता है? तो उस दौरान जो detergent यूज करते हैं उसको कहते हैं सल्फोनेट। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। तो याद भी रख सकते हैं कैसे, तो सर्फ यूज करते हैं, सर्फ से मिलता जुलता शब्द है सल्फोनेट। अगला सवाल है कि जल जो साबुन लगाने पर अच्छा झाग नहीं बन पाता को उसको क्या कहते हैं? फिर से पढ़ते हैं, जल जो साबुन लगाने पर अच्छा झाग नहीं बना पाता तो उसको क्या कहते हैं?
तो उसको कहते हैं खारा जल। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। है miscellaneous सवाल, जितने भी chemistry के चैप्टर हम लोगों ने देखा उनसे जितने भी miscellaneous टाइप यानी विविध टाइप के सवाल बनते हैं उन सभी को देखते हैं। और अब हम लोग मैराथन के बिल्कुल लास्ट की तरफ हैं, तो चलिए इसको भी ख़त्म कर लेते हैं। पहला सवाल है कि काली स्याही में मौजूद अलग अलग रंगों के रंजक को अलग करने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो ये तकनीक को कहते हैं वर्णलेखन। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है कौन सा अग्निशमन अभिकारक ओजोन के लिए हानिकारक होता है? तो ये होता है कौन सा? तो halon. Option number D right हो जाएगा। उसके बाद है बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने के लिए कौन सी सामग्री का उपयोग की जाती है? तो बुलेट प्रूफ वस्त्र जो भी बनाया जाता है उसमें जो है केवलर का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, जल निकायों में निम्नलिखित में से किन पोषक तत्वों में वर्धित स्तर के कारण अतिपोषण होता है? तो ये कहाँ देखने को मिलता है? तो ये देखने को मिलता है फॉस्फेट में। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। इसके बाद है निष्कर्ष बोतल बनाने में इस्तेमाल होने वाला डैश पॉलीमर क्या है? तो अगर आंसर की बात करूँ तो इसको कहते हैं क्या? तो सबसे ज़्यादा घनत्व का पॉलीएथिलीन। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला सवाल क्या कहता है। अगला सवाल कहता है कि वह प्रक्रिया जिसमें, वह प्रक्रिया कौन सी है जिसमें एल्यूमिनियम की वस्तुओं पर एल्युमिनियम की एक मोटी ऑक्साइड परत को विकसित किया जाता है, जिसे एक आकर्षक फिनिशिंग के लिए रंगा जाता है। तो इसको क्या कहते हैं? इसको एनोडीकरण कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा राइट। द्रव या गैस में निलंबित छोटे कणों को टेढ़ी मेढ़ी यानी जिगजैग कहते हैं, गतिविधि को क्या कहा जाता है? तो इस गतिविधि को कहा जाता है ब्राउनी गति। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को डैश भी कहा जाता है। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को शुष्क बर्फ भी कहा जाता है। उसके बाद है वर्तमान में संपीड्य गैस हाइड्रोजन ईंधन सेल पर चलने वाले मोटर वाहन समरूपी डैश मानक का अनुपालन करेंगे। तो किसका अनुपालन करेगा? तो आईएसओ का अनुपालन करेगा। अगला है क्षतिग्रस्त सीएफएल और फ्लोरेसेंट ट्यूब का निपटान सुरक्षित रूप से किया जाना चाहिए क्योंकि इसमें डैश वाष्प होती है जो स्वाभाविक रूप से जहरीली होती है। तो आपने देखा होगा सीएफएल और जो मरकरी होते हैं उसके अंदर कौन सी गैस भरी होती है, आपसे ये पूछा रहा है। तो ये भरा होता है पारा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद है C S three C double O S C double O C S two C C S three, ये किसका सूत्र है? तो ये जो सूत्र आप देख रहे हैं ये सूत्र है किसका? तो एथिल एथोनॉट का होता है। इसके बाद है C A S O four two S two, ये किसका सूत्र है? तो बिल्कुल वाकिफ हैं आप, तो इसको कहते हैं जिप्सम। और यहीं पे वन बाई टू अगर कर दीजिएगा तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं पीओपी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस। अगला सवाल देखते हैं, ये आपसे क्या कह रहा है कि गैल्वनाइजेशन का मतलब इस्पात को डैश की पतली परत के साथ आवरित करना। तो गैल्वनाइजेशन का मतलब होता है जस्ते का एक पतली परत चढ़ाना। उसके बाद है सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला कोयला जिसमें 80 परसेंट से अस्सी से पंचानवे परसेंट कार्बन होता है वो कौन सा कोयला होता है? तो उस कोयले को कहते हैं एंथ्रासाइट। सबसे ज़्यादा जो कार्बन होता है वो एंथ्रासाइट में होता है, फिर आपका जो है बिटुमिनस में होता है, फिर लिग्नाइट में होता है और सबसे कम होता है पीट के अंदर। तो ए बी एल पी ये सीरीज याद रखिएगा। अगला सवाल है कि बायोगैस के संबंध में कौन सा कथन गलत है? तो बायोगैस के संबंध में जो है बायोगैस में methane एक परसेंट से कम होता है, ये गलत है। बायोगैस के अंदर मैक्सिमम methane ही होता है, ऐसा लिखना चाहिए था। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है कि निम्नलिखित में से किसे व्यापक रूप से आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक माना जाता है? तो रासायनिक विज्ञान का पापा किसको कहते हैं? तो ये कहा जाता है एंटोनी लैवोजियर को। N T P C C B T one के अंदर जो है ये सवाल आ चुका है। इसके बाद है चांदी का रासायनिक प्रतीक कौन सा होता है? तो चांदी का रासायनिक प्रतीक होता है ए जी। ए जी मतलब अर्जेंटम, ए यू मतलब क्या होता है? तो ए यू मतलब होता है औरम, मतलब गोल्ड होता है, ठीक है। और ऐसा ही हो गया सिलिकॉन एस फॉर सल्फर हो गया, ये भी आपको ध्यान होना चाहिए सब कुछ। अगला है कि डैश को अपेक्षाकृत कम उष्मा वाली सामग्री को कोयले में निम्नतम श्रेणी के भूरे रंग के वाले कोयले के रूप में भी जाना जाता है। तो इसको क्या बोलते हैं? तो इसको बोला जाता है lignite, option number A. Electron की खोज कब की गई थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की गई है अठारह सौ संतानवे के अंदर। अगला सवाल है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किस वैज्ञानिक ने किया? तो इसकी खोज किया हुआ था किसने? तो ये किया हुआ था जे जे थॉम्सन ने। अगला इनमें से कौन एक संश्लेषित फाइबर है? तो बिल्कुल हम लोगों ने देखा, इसी मैराथन में देखा है। तो answer की अगर मैं बात करूं तो इसको कहते हैं रेयॉन, ऑप्शन नंबर कौन सा? तो बी राइट हो जाएगा। अगला है कि ओजोन, ओजोन क्षय कारक पदार्थ ऐसे रसायन होते हैं जो पृथ्वी को सुरक्षा देने वाली ओजोन परत को नष्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ओजोन क्षय कारक पदार्थ नहीं है? तो अगर answer की बात करूं तो ये होता है आपका पोटेशियम परमैंगनेट, ऑप्शन नंबर कौन सा? डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि वर्ण लेखिकी का उपयोग करते हुए निम्नलिखित मिश्रणों में से कौन अपने अपघटकों में पृथक किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है किसको? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी औषधियाँ सम्मिलित रक्त नमूना, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद अगला सवाल है कि पानी के शुद्धिकरण की कौन सी पद्धति कीटाणुओं को नहीं मारती है? तो ये होता है आपका कौन सा? तो ऑप्शन नंबर बी, यानी निस्पंदन, जिसको क्या कहते हैं? छानना। छानते हैं, यानी पानी को जब हम छानते हैं तो उसमें कीटाणु नहीं मरता है। अगला सवाल कौन सा है? तो एक इस एक इमारत के निर्माण में इस्तेमाल किया जाने वाला लौह जस्ता की एक परत से लेपित किया जाता है, तो यह लौह मदद करता है। तो ये किसमें मदद करता है? तो ये मदद करता है संरक्षण, संक्षारण और जंग निवारण, इन दोनों में ये मदद करता है। उसके बाद है सोने तथा चांदी को पिघलाने के लिए एक सुनार एक धात्विक नली से एक ज्वाला के बाह्यतम क्षेत्र तक धमन करते हैं। तो यहाँ पे वो कर क्या रहे होते हैं? तो ये कर रहे होते हैं अत्यधिक गर्म कर रहे होते हैं। इसके बाद अगला सवाल है कि इत्र के निर्माण के लिए प्रारंभिक सामग्री के रूप में प्रयोग किए जाने वाला कोयला से प्राप्त उत्पाद कौन सा होता है? तो अगर यहाँ पे आंसर की बात करूँ तो इसको कहते हैं कोलतार। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अपशिष्ट जल को निकालने के लिए ड्रेनेज पाइप के नेटवर्क को क्या कहा जाता है? तो इसके नेटवर्क को कहा जाता है सीवर प्रणाली। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है जल रोगाणुनाशन के लिए प्रयुक्त सबसे आम रसायन कौन सा होता है? तो ये होता है क्लोरीन। आपने देखा होगा कि पानी को साफ करने के लिए या गली मोहल्ले में भी जहाँ पे कचरा फैल रखा होता है, गीला कचरा, तो वहाँ पे क्लोरीन डाल देते हैं। तो ये हो जाता है आपका कौन सा, हालांकि इसका मेनली उपयोग जो होता है जल को साफ करने के लिए, तो क्लोरीन का यूज करते हैं। उसके बाद है निम्नलिखित सूत्रों में से कौन सा चूना पत्थर को निरूपित करता है? तो चूना पत्थर का आपसे पूछा है फार्मूला कौन सा है। तो चूना पत्थर का अगर फार्मूला की बात करूं तो ये कौन सा है? तो ये होता है आपका कैल्शियम कार्बोनेट। ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि के एन ओ थ्री का रासायनिक सूत्र ये किसका है? तो के एन ओ थ्री की अगर मैं बात करूं तो इसको कहते हैं पोटेशियम नाइट्रेट। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं बता दूं कि अगर आपको ये वीडियो, ये मैराथन आपको अच्छा लग रहा हो, आपके लिए लग रहा हो कि नहीं कुछ अच्छा है, कुछ बेस्ट है, तो आप इस चैनल को सपोर्ट कीजिए। और मैं आपके लिए जो भी चीज़ें लेकर आता हूँ वो आपके लिए सेलेक्टिव चीज़ें लेकर आता हूँ। और लगातार आपके लिए मैं दो घंटे से वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो लगातार दो घंटे बोलना आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी बात होती है। तो इस मेहनत के लिए आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं और मैं आपके लिए जो भी चीज़ें लाता हूँ सेलेक्टिव चीज़ें लाता हूँ, ताकि आपका सिलेक्शन जल्दी से जल्दी हो सके और सही तरीके से आप पढ़ सको। अगला सवाल है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र जो होता है बिल्कुल सिंपल होता है। मैंने कहा कि जिप्सम में बस हाफ लगा दीजिए तो प्लास्टर ऑफ पेरिस हो गया। ये सवाल आपका एसआई में पूछा गया, बिहार एसआई के अंदर। इसके बाद है खाने का सोडा कौन सा है? तो खाने का सोडा की अगर मैं बात करूं तो इसको कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। जल किसमें, जल जिसमें कैल्शियम अथवा मैग्नीशियम के घुलनशील लवण होते हैं उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है कठोर जल। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? तो ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ पे है? तो ये प्रयोगशाला पुणे के अंदर है। तो ऑप्शन नंबर कहाँ पे, तो यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो न्यूट्रॉन की खोज किया हुआ है किसने? तो चैडविक ने किया हुआ है। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। एटम बम का आविष्कार किसने किया? तो इसका किया है ओपन हम किसने? तो ओपनहाइमर ने। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, तो ए राइट हो जाएगा। सैंतीस का ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, ये क्या रहा है कि सिलिका सिलिका जेल की छोटी थैली अक्सर गोलियां व पाउडर के रूप में दवाइयाँ की बोतलों में देखते हैं, क्योंकि सिलिका जेल सिलिका जेल क्या होती है? तो यहाँ पे अगर मैं answer की बात करूँ तो ये नमी को सोख लेती है। आपने देखा होगा कि वो सिलिका जेल की जो जिस पे लिखा होता है कॉशन लिखा होता है, आपने इसको देखा भी है, पर मैं इसको एक्सप्लेन सही तरीके से नहीं कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पे राइट answer की अगर मैं बात करूँ तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि रासायनिक यौगिक आरडीएक्स का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो आरडीएक्स का उपयोग की अगर मैं बात करूं तो ये एक विस्फोटक होता है, तो विस्फोटक के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है जैव रासायनिक यौगिकों का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो इसका उपयोग किया जाता है त्वचा उपचार के लिए और साथ ही साथ खाद्य संरक्षक के रूप में और खाना पकाने के रूप में, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि कठोरता के निर्धारण में निम्नलिखित में से किस संकेतक का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है ईबीटी का। उसके बाद है अगला सवाल देख लेते हैं क्या है, तो ये कह रहा है सैकेरोमाइसीज सेवे सेरेवेसी का उपयोग आमतौर पर डैश बनाने के लिए किया जाता है। तो अगर यहाँ पे answer की बात करूँ, शायद ये गूगल हिंदी लिखा हुआ है तो कुछ और लिखना था पर शायद कुछ और लिखा गया है। तो अगर यहाँ पे answer की बात करूँ तो राइट answer हो जाएगा ब्रेड। इसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा जल उपचार में उपयुक्त होने वाला रासायनिक स्कंद नहीं है? तो अगर answer की बात करूँ तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि समुद्र तल पर पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो पानी का क्वथनांक होता है समुद्र तल पर 100 डिग्री सेल्सियस। अगला सवाल देखते हैं कि निम्न में से कौन सा धोवन सोडा का उपयोग नहीं है? तो धोवन सोडा का उपयोग की अगर मैं बात करूं तो इसका उपयोग जो है आ, जल की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए भी किया जाता है। उसके बाद इसका उपयोग घरेलू उद्देश्य के लिए क्लीनिंग एजेंट के रूप में भी किया जाता है और इसका उपयोग कांच, साबुन और कागज़ उद्योग में भी किया जाता है। लेकिन इसका उपयोग जो है यानी धोवन सोडा कहने का मतलब सर्फ, जल के कीटाणुओं को मुक्त करने के लिए नहीं किया जाता। तो गलत कौन सा है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके बाद अगला है कि कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट का सामान्य नाम क्या है? तो कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को कहते हैं पीओपी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। अगला सवाल, एचसीएल का आणविक सूत्र क्या होता है? मैं तो बोल ही दिया, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से किसमें चतुर्भुजीय क्रिस्टल प्रणाली होती है? तो चतुर्भुजीय को कहते हैं टेट्रामोनल। तो अगर answer की बात करूं तो राइट answer हो जाएगा कैल्शियम सल्फेट। उसके बाद है निम्न में से कौन ओजोन परत को नष्ट करता है? तो कौन करता है? तो सीएफसी करता है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर answer की बात करूं तो ये हो जाएगा क्लोरीन। निम्न में से किस gas की गंध सड़े हुए अंडे की जैसी होती है? पूछा गया है कई बार अलग अलग एग्जामों में। तो अगर इसके answer की बात करूं तो ये होता है आपका हाइड्रोजन सल्फाइड। उसके बाद है पके हुए केले में मौजूद अम्ल कौन सा होता है? तो पके हुए केले में जो मौजूद अम्ल होता है उसको कहते हैं मैलिक अम्ल। और ये मैलिक अम्ल आपको पता है ना सेब के अंदर भी पाया जाता है।
अगला है कि खाद्य पदार्थों के बासी होने का कारण कौन सी gas है? तो बासी होने के पीछे जो कारण होता है ये होता है आपका ऑक्सीजन, यानी वो ऑक्सीकृत हो जाता है। इसके बाद है निम्न में से किस रासायनिक यौगिक का इस्तेमाल अचार के परिरक्षक के रूप में किया जाता है, यानी अचार को सुरक्षित रखने के लिए उसका उपयोग किया जाता है, उस रसायन का उपयोग किया जाता है। तो इसको कहते हैं क्या? तो सोडियम बेंजोएट कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? सी राइट हो जाएगा। इसके बाद है खाद्य पदार्थों की पैकेजिंग में उद्योग में चिप्स को ऑक्सीकरण से बचाने के लिए किस gas का उपयोग किया जाता है? तो ये कौन सा? तो आपने क्लास टेन के अंदर पढ़ा होगा नाइट्रोजन के बारे में। अगला सवाल है कि विरंजन कार्य के लिए, विरंजन कार्य में क्लोरीन के विकल्प के रूप में निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे जो किया जाता है ये होता है आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। जब किसी, जब भी किसी प्याज को काटते हैं तब सिंथेज एंजाइम प्याज के एमिनो अम्ल सल्फॉक्साइड को किस अम्ल में परिवर्तित कर देता है? तो ये कर देता है इसको सल्फोनिक acid में परिवर्तित कर देता है, जिसके कारण क्या होता है, आँख में, आँख से जो है आंसू निकल आते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा acid अंगूर में मौजूद नहीं होता है? तो अंगूर की अगर मैं बात करूँ तो अंगूर के अंदर कौन सा नहीं होता है भाई? तो ये आपका जो है एसिटिक अम्ल नहीं होता है। इसके बाद है वायुमंडल के उच्च स्तर पर ओजोन ऑक्सीकरण के अणुओं पर कार्य करने वाले डैश का एक उत्पाद है। अगर answer की बात करूं तो राइट answer कौन सा हो जाएगा? यूवी किरण, अल्ट्रावायलेट यूवी किरण। अगर आपका भी दरोगा का एग्जाम है तो फिर आप इस मैराथन को कंप्लीट रूप से देख कर जाना, या फिर आपका बिहार पुलिस का एग्ज़ाम हो या बिहार एसएससी का एग्ज़ाम हो, या आप एसएससी जीडी का सोच रहे हैं, या फिर आप रेलवे आने वाला रेलवे की सोच रहे हैं, तो इस मैराथन को लगा के जाइएगा, चाहे आप कोई सा भी एग्ज़ाम देते हैं। और जहाँ पे आपसे chemistry पूछा जाता हो तो उसके लिए आप इस मैराथन को लगा के जाइएगा। इस और ये मैराथन आपको चैप्टर वाइज पूरी तरह से मैंने आपको कंप्लीट कराया है, और कुछ क्वेश्चन और हैं जिसको कि कंप्लीट करके हम लोग पूरा chemistry rivision कर लेंगे। तो आपके लिए वन ऑफ द बेस्ट ये रामबाण साबित होने वाला है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक अक्रिय gas है जो आमतौर पर प्रकाश बलों में पाया जाता है, यानी बलों के अंदर ये पाया जाता है? तो ये gas होता है आर्गन। उसके बाद है ऑक्जेलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? तो ये किसमें पाया जाता है? ऑक्जेलिक अम्ल आपने पढ़ा होगा, और आपने किसमें पढ़ा है? तो आपने पढ़ा है टमाटर के अंदर। तो यहाँ पे ऑप्शन है ही नहीं, तो ये यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग हो जाएगा आपका कौन सा? तो ये हो जाएगा पालक। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी राइट हो जाएगा। इसके बाद है 450 केल्विन और 300 केल्विन के बीच परिचालित होने वाले पक्ष कार्नोट इंजन की क्षमता की गणना कीजिए। तो इसका जो क्षमता होता है ये होता है कितना, तो तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड किस प्रक्रिया से बनता है, तो ये बनता है निर्जलीकरण की प्रक्रिया से, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो आ, फोटोन है, फोटोन की खोज युकावा ने नहीं किया है, बाकी सारे के सारे सही है। अगला सवाल है कि आर्सेनिक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो आर्सेनिक का जो रासायनिक सूत्र ने प्रतीक पूछा है, तो इसका प्रतीक होता है ए एस, एस छोटा वाला, ये ध्यान रखना है। और ए आर क्या होता है, तो आर्गन होता है, ठीक है। और ए सी क्या होता है, तो एक्टिनियम होता है, ए एन कुछ नहीं होता है। अगला सवाल है कि C S C S three C S two O H सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है, तो इस यौगिक का जो नाम है उसको कहते हैं ethanol, option number B right हो जाएगा। समुद्र के पानी की लवणता की गणना समुद्री जल के डैश ग्राम में घुले हुए नमक की मात्रा के रूप में की जाती है। तो यहाँ पे कितना ग्राम जल आएगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो अगर आंसर की बात करूँ तो ये होता है आपका एक हज़ार ग्राम। अगला सवाल है कि डैश द्रव की सापेक्ष निर्मलता का माप होता है, तो ये कौन सा होता है, तो ये होता है अवहेलता, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि सबसे कम तापमान जिस पर किसी पदार्थ में आग लगती है उसे क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं प्रज्वलन तापमान। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा एक इंसुलेटर नहीं है, तो इंसुलेटर कौन सा नहीं है, तो ड्राई पेपर यानी सूखा कागज, तो ये आपका जो है इंसुलेटर नहीं है। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से बेरियम नाइट्रेट का उपयोग सिग्नल फ्लेयर्स और आतिशबाजी में किया जाता है जो चमकीले डैश रंग में जलते हैं। तो बात किसका है, तो बेरियम नाइट्रेट की। तो बेरियम नाइट्रेट जो होते हैं ये कौन सा कलर देते हैं, तो ये देते हैं हरा कलर, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्न में से कौन सी प्रक्रिया जिसमें गर्म कम घने सामग्री ऊपर की ओर चढ़ ऊपर की ओर बढ़ती है और ठंडी अधिक घने सामग्रियों द्वारा प्रतिस्थापित की जाती है। अगर आंसर की बात करूं तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी संवहन। टूथपेस्ट बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग नहीं किया जाता है, तो किसका उपयोग नहीं किया जाता है, तो गैलेना का उपयोग नहीं किया जाता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट। निम्नलिखित में से किस अम्ल का उपयोग सोने और चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है, तो ये कौन सा होता है, तो ये होता है आपका नाइट्रिक अम्ल, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। उसके बाद है एक लकड़ी के बल्ले को डैश वस्तु के रूप में वर्गीकृत किया जाता है, तो ये अपारदर्शी के रूप में व्यक्त किया जाता है, यानी जिसके आर पार हम लोग नहीं देख सकते हैं। उसके बाद है निम्नलिखित में से लहसुन और प्याज में मौजूद मुख्य सक्रिय सल्फर युक्त यौगिकों में से एक है। तो कौन है भाई? तो अगर answer की बात करूं तो ये है एलिसिन, ऑप्शन नंबर कौन सा, तो यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल क्या कह रहा है कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का उपयोग डैश में किया जाता है। तो इसका उपयोग किया जाता है सोडियम acid अग्निशमन के लिए, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, ये कह रहा है कि सफ़ेदी वाली दीवारें तीन से चार दिनों के बाद किसके बनने के कारण चमकदार दिखाई देने लगती हैं? तो तीन से चार दिनों के बाद क्या होता है भाई, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है कैल्शियम कार्बोनेट बन जाता है ऑक्सीजन से रिएक्ट करके, जिसके कारण वो चमकने लगता है। उसके बाद है निम्नलिखित में से किसका उपयोग परिरक्षक के रूप में किया जाता है? तो ये किसका होता है भाई, तो सोडियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है परिरक्षक के रूप में, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि एस्कॉर्बिक acid का लोकप्रिय नाम क्या होता है? तो एस्कॉर्बिक acid का जो लोकप्रिय नाम होता है वो होता है विटामिन सी। methane रंगहीन, गंधहीन, विषहीन लेकिन ज्वलनशील gas होती है, इसका सामान्य नाम क्या होता है? तो इसका सामान्य नाम होता है मार्श gas. लाफिंग gas से आप क्या हैं तो वाकिफ हैं, आप इसको जानते हैं। अगला सवाल देखते हैं, क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे सेंधा नमक के नाम से भी जाना जाता है? सेंधा नमक आपने बिल्कुल कॉमन सा नाम जाना है इसका, तो ये कौन होता है? तो मैग्नीशियम सल्फेट होता है। अच्छा, लिखते कैसे हैं, इसका फार्मूला क्या होता है? तो M G S O four, तो ये हो गया आपका सेंधा नमक यानी मैग्नीशियम सल्फेट हो गया। अगला सवाल देखते हैं, क्या कह रहा है, तूतिया के तेल का रासायनिक नाम क्या है? आप लोग कुछ और मत समझिएगा। तो तूतिया के तेल का रासायनिक नाम क्या होता है? तो अगर answer की बात करूं तो यहाँ पे answer क्या हो जाएगा, तो सल्फ्यूरिक अम्ल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, ये क्या रहा है कि नाइट्रेट, जिसको salt पीटर कहते हैं, नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यहाँ पे answer की बात करूँ तो ये हो जाएगा के एन ओ थ्री यानी पोटेशियम नाइट्रेट, इसको पूरा नाम क्या कहते हैं, पोटेशियम नाइट्रेट। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन जिंक कार्बोनेट है और हाइड्रस जिंक सिलिकेट के प्राकृतिक मिश्रण खनिज का सामान्य नाम है? तो अगर answer की बात करूं तो ये होता है calamine, option number C right हो जाएगा। उसके बाद है क्रोमाइट नामक खनिज का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम होता है कौन सा, तो iron chromium oxide, option number D right हो जाएगा। उसके बाद है एथेनोइक अम्ल को ग्लेशियल एसिटिक अम्ल के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि यह सर्दी क्योंकि यह ठंडी जलवायु में जम जाता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हमारा राइट answer हो जाएगा। अगला सवाल है कि पानी में एसिटिक अम्ल के पाँच से आठ प्रतिशत घोल के रूप में जाना जाता है, तो ये होता है आपका सिरका, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। उसके बाद है जंग लगने के लिए तीन घटक होने चाहिए, तो वो कौन-कौन से घटक होने चाहिए जिसके कारण जंग लग जाता है? तो जंग लगने के पीछे जो रीज़न होता है वो होता है लोहा, होना ही चाहिए जिस पे जंग लगेगा। उसके बाद ऑक्सीजन और नमी, ये तीन चीज़ अवेलेबल रहेगा तो जंग आपको लाजमी दिख जाएगा। उसके बाद है पटाखे का विस्फोट डैश का उदाहरण होता है। तो पटाखे में जो विस्फोट होता है ये होता है दहन का उदाहरण। वाष्पीकरण और संघनन की संयुक्त प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहते हैं भाई? तो इसको कहते हैं आसवन। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस तत्व का प्रयोग प्रति प्रतिस्वेदक डिओडेरेंट में किया जाता है? तो ये किया जाता है एल्युमिनियम। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि जल की कठोरता के लिए निम्नलिखित में से कौन से आयन जिम्मेदार होते हैं? तो ये आयन होते हैं कैल्शियम और मैग्नीशियम का आयन जिम्मेदार। तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन जल चक्र की एक प्रक्रिया नहीं है? तो अगर आंसर की बात करूं तो ये होता है आपका प्रकाश संश्लेषण। बेहद कम घनत्व वाली गैस को बहुत ही कम तापमान पर ठंडा करने पर बने पदार्थ की अवस्था को क्या कहते हैं? तो उस अवस्था को कहते हैं बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, जो कि पांचवी अवस्था होती है पदार्थ की। और चौथी कौन सी होती है? तो ये प्लाज्मा अवस्था होती है। और बाकी अगर मुख्य तीन अवस्था की बात करूं तो वो होता है आपका ठोस, द्रव और गैस। उसके बाद है नमक को समुद्री जल से किस प्रक्रिया के द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो इसको प्राप्त करने का जो प्रक्रिया होता है वो होता है वाष्पीकरण। तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है yttrium, barium, copper sulph, copper oxide यौगिक की खासियत क्या है? तो इसकी क्या खासियत होती है? तो ये होती है यह उच्च तापमान का अतिचालक होती है। तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि नीलम और रूबी किस प्राकृतिक की किस्में होती हैं? तो ये होती हैं किसकी? तो एल्युमिनियम ऑक्साइड की। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसे हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया में उत्प्रेरक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? तो ये किया जाता है पैलेडियम को। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग कांच से हरे रंग को हटाने के लिए किया जाता है? तो ये किया जाता है मैंगनीज डाइऑक्साइड का। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए राइट आंसर हो जाएगा। पेपर स्प्रे में डैश ज्वलनशील यौगिक होता है, तो इसमें होता है कौन? तो कैप्स कैप्साइनिन होता है, कैप्सासाइनिन होता है आपका। क्या होता है? तो कैप्साइसिन होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो डी राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने शतक लगा दिया है और अब बहुत ही लास्ट है इस मैराथन के, और चलिए इसको भी हम लोग फटाफट से निपटा देते हैं। उसके बाद क्वेश्चन क्या है? तो लोहे की कील को कॉपर सल्फेट विलयन में डुबाने के बाद विलयन का रंग क्या हो जाता है? तो विलयन का रंग जो है ये हरा हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा यहाँ पे? यहाँ पे ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है ग्रीक मूल के शब्द इलेक्ट्रॉन का अर्थ क्या है? तो इलेक्ट्रॉन का अर्थ होता है amber, option number C right हो जाएगा। उसके बाद है पुखराज फ्लोरीन और एल्युमिनियम डैश का है, तो ये जो होते हैं आ, सिलिकेट का होता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है कि भारत में वायु गुणवत्ता सूचकांक मापने के लिए कितने प्रदूषक शामिल हैं? तो टोटल जो है आठ प्रदूषक शामिल हैं, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो कौन सा किया जाता है? तो निकेल का किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो पायरिन या अग्निशमन में यूज होता है, सल्फर डाइऑक्साइड अम्ल वर्षा का कारण, फ्रेऑन इसका यूज जो है एसी यानी ठंडा करने के लिए प्रशीतक के रूप में। इसके बाद फ्लोरीन का यूज फ्लो आ, कह रही है फ्लोरीन युक्त बहुलक में, तो ये गलत दे रखा है। अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन एक शाका शाकनाशी उदाहरण है? तो शाकनाशी का उदाहरण कौन है? तो यहाँ पे अगर आंसर की बात करूँ तो ये है आपका सोडियम क्लोरेंट, तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तो ए राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका उपयोग दिया सलाई के निर्माण में किया जाता है? तो दिया सिलाई के निर्माण में जो किया जाता है लाल फास्फोरस का निर्माण किया जाता है। ऑप्शन नंबर कौन सा? तो यहाँ पे सी राइट हो जाएगा। उसके बाद है नगर पालिका के कूड़े कचड़े एक बड़े फर्नेंस में जलाए जाते हैं, इस फर्नेंस को क्या कहा जाता है? तो इसको कहते हैं इंसिनरेटर कहते हैं, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल है कि दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन कौन सा होता है? तो ये होता है मोनोक्रोटोकस, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं कि कचरों, खतरनाक कचरों में पाए जाने वाले दो रासायनिक पदार्थों के प्रत्यक्ष प्रभाव के फलस्वरूप मृत्यु हो सकती है, वे पदार्थ, वे दो पदार्थ कौन से हैं? तो वे दो पदार्थ कौन से हैं? तो एक तो मरकरी है और दूसरा साइनाइड है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे? सी राइट हो जाएगा। और इस प्रकार से हम लोगों का मैराथन यहाँ पे हो जाता है कंप्लीट। और किन्होंने जो है पूरा मैराथन को देखा है तो वो हमें कमेंट ज़रूर करिएगा अपना नाम के साथ, और आप कहाँ से देख रहे हैं इस वीडियो को उस जगह के नाम के साथ ज़रूर कमेंट कीजिएगा। मैं वेट करूँगा, इंतज़ार करूँगा आपके कमेंट का। और बेस्ट ऑफ लक आप सभी को जिनका कि आने वाला एग्ज़ाम हो, आप सभी का कोई सा भी एग्ज़ाम हो तो सारे मैराथन को लगा के जाइएगा। आपका कोई भी सब्जेक्ट कमज़ोर हो तो इस मैराथन को लगा के जाइएगा। और सारे मैराथन का प्लेलिस्ट मैं अलग-अलग कर दिया हूँ और आप चैनल पे भी जाके प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Love you all and best of luck आप सभी को।